हेलो एवरीवन, वेलकम है आप लोगों का। देखिए, हम लोग कैलकुलस को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं और कैलकुलस में एक हमारा काफ़ी इम्पॉर्टेंट पोर्शन है। कैलकुलस बोलिए या बोलिए रियल एनालिसिस, राइट, दोनों के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है हमारे सामने। वो है क्या? वो है Riemann_integration। तो ये जो Riemann_integration है बहुत ही इम्पॉर्टेंट इंटीग्रेशन होता है, बड़ा इंटरेस्टिंग होता है, मज़ेदार है और आपको खूब मज़ा आएगा। और एक क्वेश्चन आप देखेंगे ना एग्ज़ाम में तो एक श्योर क्वेश्चन यहाँ से आता है। तो बहुत सिंपल होता है, मुश्किल नहीं होता है। आ, कभी कभार तो एक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ देता है आपको। आ, जो इसका एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म है जिसको कि हम डिटर्मिनेट में कन्वर्ट करते हैं यूजिंग रीमान, वहाँ से आ जाता है या इंटीग्रेशन से आ जाता है। तो क्वेश्चन इसके काफ़ी सिंपल बनते हैं। आप इसको आज देखेंगे तो बहुत मज़ा आएगा, आपको कोई इशू नहीं रहेगा, राइट। देखिए, अब यहाँ से सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जो Riemann_integration है इसका नेसेसिटी क्या है, इसका ज़रूरत क्या है, राइट। अगर आप इसको समझ जाते हैं और लॉजिकली इसको अगर आप याद रखते हैं ना तो आप इसको कभी भूलेंगे नहीं और आपको इसका एक एक टर्म याद रहेगा और वही इसके लिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि इसके कॉन्सेप्ट को समझना, ताकि आप, आपको अगर बीच से क्वेश्चन पूछे तो आपको फिर वहाँ से कोई इशू नहीं आएगा, राइट। अब देखें नेसेसिटी, ज़रूरत, इसकी ज़रूरत पड़ी क्यों। तो इसको समझने के लिए ना, इसकी ज़रूरत को समझने के लिए मैं आपको एक छोटा सा कहानी सुनाता हूँ, ठीक है। सपोज़ कीजिए ना कि कोई किसान है और उसके पास कुछ ज़मीन है, किसान है, किसान के पास में कुछ ज़मीन है और उस ज़मीन को उसको क्या करना है, सेल करना है, यानी बेचना है, ठीक है। तो देखिए, उसने पहले ये ज़मीन अपना देखा तो इस ज़मीन की मान लीजिए लंबाई ए है, लेंथ ए है और विड्थ जो है चौड़ाई बी है। तो उसने इसका एरिया कैलकुलेट किया तो एरिया क्या आ जाएगा, तो एरिया आ जाएगा लंबाई इंटू चौड़ाई, यानी कि ये आपका चूँकि रेक्टेंगुलर शेप में है तो अगर ये रेक्टेंगुलर शेप में है तो उसको कोई इशू नहीं है, और डायरेक्ट एरिया निकाल लिया ए इंटू बी। अब वो इसको जो है किसी भी पैमाने से बेच सकता है, चाहे तो वो पर मीटर स्क्वायर इसको बेच दे या डिस या पर डिसमिल बेच दे या जो भी है, क्योंकि उसको एरिया यहाँ से ईजिली फाइंड आउट हो जाता है, करेक्ट। तो अगर रेक्टेंगुलर शेप है तब तो उसको, उसको कोई इशू नहीं आया इस ज़मीन को बेचने में और इस ज़मीन को उसने बेच दिया। क्योंकि ये क्या था, ये एक तरह का आपका रेगुलर शेप था, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेगुलर शेप। तो रेगुलर शेप में कोई दिक्कत होता नहीं है, एरिया निकालने जानते हैं, टूल्स है उसके पास पहले से ऑलरेडी। अच्छा, अब आइए फिर उसके पास में ये पहला ज़मीन तो उसने बेच दिया, अब सेकंड ज़मीन की बारी आई इसकी। तो जब इसको उसने देखा तो ये आप देखेंगे क्या है, ये भी एक रेगुलर शेप है, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, ट्रायंगुलर शेप, राइट। तो ये आपका त्रिभुजाकार है, एक ट्रायंगुलर शेप है। इसमें सपोज करते हैं कि ये जो है इसका जो बेस है वो ए है और जो इसका हाइट है वो बी है। तो ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, ट्रायंगल का एरिया हो जाता है वन बाई टू बेस इंटू हाइट। तो इसने इससे एरिया निकाल लिया और इसको भी उसने बहुत अच्छे से बेच दिया, चूँकि इसके एरिया निकालने में कोई दिक्कत नहीं था और उसको ज़मीन का पूरा पूरा रेट मिल गया, जो भी मार्केट रेट है उससे उसने बेच दिया। तीसरी ज़मीन की बारी आई, इस ज़मीन को अब सेल करना है, राइट। इसको आप देखेंगे तो इस ज़मीन को भी उसने देखा कि मैं इसको दो पार्ट में बांट सकता हूँ। पूरी ज़मीन अगर देखा जाए तो ये था ए बी सी और डी। तो उसने देखा कि मैं ए ए डी ई को अलग कर देता हूँ, राइट। तो उसने क्या किया, उसने इस पोर्शन को अलग कर दिया जो मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, इस पोर्शन को इसने अलग कर दिया। तो डेफिनेटली ये जब अलग हो जाएगा तो ये क्या हो गया, ये आपका हो गया ट्रायंगुलर शेप। तो यानी उसने इसको दो शेप्स में कन्वर्ट कर दिया, एक आप कह सकते हो ट्रायंगुलर और दूसरा आपका रेक्टेंगुलर। अब चूंकि दोनों का एरिया निकालना इजी होता है तो उसने एरिया निकाल लिया। सपोज करो इसकी लंबाई ए है और चौड़ाई बी है, तो इसकी एरिया आ गई ए बी नीचे वाले पोर्शन का, और ऊपर वाला चूँकि ट्रायंगुलर है तो सपोज करते हैं कि ए ई जो है, ये जो हाइट है ये क्या है, ये एच है, और अगेन ये ई डी क्या होगा, ए ही होगा क्योंकि ये पैरेलल साइड है। इसका भी एरिया निकल गया one by two H A, दोनों का सम कर दिया, टोटल एरिया निकल गया। अब उसको बेचने में इसको कोई इशू नहीं रहा। इस तरीके से उसने इस तीन तीनों लैंड को बेच दिया, राइट। अब उसके पास जो है एक चौथा भी चौथी ज़मीन है, जो देखिए जो नीचे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये चौथी ज़मीन है उसके पास में, और इस ज़मीन को अब वो सेल करना चाहता है। लेकिन ये अगर देखा जाए तो ये कहीं से भी जो है ये एक रेगुलर शेप नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये उसके पास में एक इर्रेगुलर शेप है, इर्रेगुलर शेप। तो अब इस ज़मीन को बेचने के लिए उसके पास उसको उसके पास में टूल्स नहीं है कि एरिया अभी कैसे निकाला जाए, अगर ऊपर की बात करें तो, राइट। तो ऐसे में उसको बड़ा दिक्कत हो गया कि मेरे को ज़मीन, पूरा ज़मीन का रेट मिल जाए, ओके। अब देखिए, अब उसके पास में दो दोस्त थे ना, तो उन दो दोस्तों ने यहाँ से देखिए हम लोग का वो Riemann_integration का मोटिवेशन शुरू होता है कि Riemann_integration का यूज़ क्या है। जैसे मैंने लिख रखा है कि ये इर्रेगुलर शेप है और इसका एरिया आपको फाइंड आउट करना है इसको बेचने के लिए, तो अब इसको आप करोगे कैसे? तो जो है सिंपल, अगर कोई कर्व डिफाइन भी है, मान लीजिए कि मेरे पास में कोई कर्व है ई एक्स, मैं आपको समझा देता हूँ, ये मान ये मेरे पास में कोई कर्व है, राइट, पढ़ रखा है आपने e to the power x, ये कोई कर्व है मेरे पास में। अच्छा, ये कर्व है और अगर मैं इसका एरिया निकालना चाहता हूँ, इसका मैं अगर एरिया निकालना चाहता हूँ दो पॉइंट, मान सपोज कीजिए ए और बी के बीच में, तो ये भी तरीका आपने पढ़ रखा है ट्वेल्थ क्लास में कि आप इस कर्व को लेते हो, ठीक है, मान लीजिए ये आपका एफ एक्स हो गया, f x is equal to E x, और आप इसका एरिया निकालने के लिए क्या करते हैं, इसको आप इंटीग्रेट कर देते हैं कहाँ से कहाँ तक, ए से बी तक, तो आपको इसका एरिया मिल जाता है।
तो यहाँ पे भी चलो एक कर्व है जो जो है डिफाइंड कर्व है, तो वहाँ से आपका काम हो गया। ओके, ये भी एक तरह का आपका जो है इरेगुलर शेप में आ जाता है। बट यहाँ पे जो इरेगुलर शेप है ये कुछ और तरह का, यहाँ पे कुछ आप उस तरह का कोई फंक्शन डिफाइन नहीं कर सकते जैसा आप क्लास ट्वेल्व में करके एरिया फाइंड आउट कर लेते थे यूजिंग इंटीग्रेशन। ये हमको मोटिवेट करता है Riemann_integration के लिए, और हम लोग यहाँ से आगे चलेंगे कि आखिर इसका एरिया निकालेंगे कैसे। तो अब वो जो किसान था ना, उस किसान के दो दोस्त थे, मैं आपको बता दूं, ठीक है, जिस हम लोग फार्मर की बात कर रहे हैं उसके दो फ्रेंड्स थे, ठीक है, फ्रेंड वन और फ्रेंड टू, इन अच्छे से समझिएगा, ठीक है, दो दोस्त। तो पहले दोस्त ने इसको सलाह दिया कि भाई ऐसा करो कि जो है ये पूरा इरेगुलर शेप है, इसको पूरी तरीके से ऐसे बेचना तो मुश्किल है, तो इसको क्या करते हैं, छोटे-छोटे पार्ट में बांट देते हैं और छोटे-छोटे पार्ट में बांट करके जो एरिया निकालना इजी होगा उस एरिया का पैसा तुम ले लो सामने वाले से, तो तुम्हारा ज़मीन जो है वो निकल जाएगा और जो है बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। तो उसने इसको जो सलाह दिया, राइट, तो उसने सलाह दिया उसको कि तुम इसका पार्टीशन करो, इसको बांटो और पार्टीशन करके जो लोअर एज होता है उससे इसको बेच दो। मैं आपको समझाता हूँ इसको, ठीक है, समझ लेंगे तो काफ़ी इजी हो जाएगा। देखिए उसने क्या सलाह दिया, उसने जो सलाह दिया ना वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। टू सजेस्ट, टू सजेशंस हैं यहाँ पे, ठीक है। तो फ्रेंड वन ने जो सलाह दिया वो इधर बात करेंगे और फ्रेंड टू ने जो सलाह दिया वो इधर बात करेंगे, ठीक है। उसके दोनों जो दोस्त थे दोनों ने जो सलाह दिया। अगर हम लोग फ्रेंड वन की बात करें, जो दोस्त एक है, तो उसने क्या कहा, उसने कहा कि भैया इसको क्या करो, पार्टीशन में बांट दो। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे ना, क्या बोला उन्होंने, पार्टीशन में बांट दो और पार्टीशन में बांट करके लोअर एज को लेकर के एरिया बनाते जाओ और बेचते जाओ। अब आप समझिए, देखिए यहाँ पर समझा रहा हूँ, ये मेरा कर्व है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक मेरा क्या था पूरा ये कर्व था जो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा है पूरा कर्व, ओके। अच्छा, और ये अगर मैं इसको बाउंड करूँ तो सपोज करता हूँ कि मेरा ये नीचे में ए से शुरू होता है और बी पे ख़त्म होता है, राइट। तो अगर हम लोग देखें तो ये जो वैल्यू है, जो इसका सबसे बड़ा एज बनेगा ये वाला, इसको मैं कहूँगा कैपिटल एम, और इसका वैल्यू क्या आएगा, एफ बी आएगा, राइट। आप इसको समझ लो, जैसे मान लो कि कोई कर्व है, जैसे ई का पावर एक्स ही है, ठीक है, ये कोई कर्व है और आप दो पॉइंट पे निकाल रहे हो ना, मान लेते हैं मैं दो पॉइंट पे निकालता हूँ, एक पॉइंट मेरा ए है और एक पॉइंट मेरा बी है, डेफिनेटली। तो जब मैं एक्स को ए रखूँगा तो मेरे को फंक्शन का वैल्यू क्या आ जाएगा, फंक्शन का वैल्यू ई का पावर ए आ जाएगा, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ई की पावर ए। तो ये मेरा हो गया इसको मैंने स्मॉल एम से डिनोट कर दिया। जब मैं बी रखूँगा तो फंक्शन की वैल्यू क्या आ जाएगी, ई की पावर बी आ जाएगी, इसको मैंने कैपिटल एम से डिनोट कर दिया। यहाँ पे हम लोग इन जनरल बात कर रहे हैं कि चूंकि ये कोई मेरा y equal to f x मान लेते हैं, कोई भी एक कर्व है इरेगुलर शेप का, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम लोग ये देख रहे हैं कि लोअर जो वैल्यू है ए और जो अपर वैल्यू है बी, मतलब ए से लेकर के बी तक जो है जो लेंथ हम लोग लिए हैं तो ये इसको कवर करता है अलोंग एक्स एक्सिस। तो पॉइंट ए पर मान लेते हैं इसका वैल्यू एफ ए है, इसको मैंने स्मॉल एम से डिनोट कर दिया, और पॉइंट बी पे इसका वैल्यू अपर जो है आपका सबसे मैक्सिमम जो एज आ रहा है वो एफ बी है, इसको मैंने कैपिटल एम से डिनोट कर दिया, राइट। अब एक इस दोस्त ने क्या कहा था कि इसको पार्टीशन में बांटो, देखिए पार्टीशन में इसने बांट दिया इस तरीके से। पार्टीशन में बांट करके उसने कहा कि जो लोअर एज है, जैसे देखिए ये है, अगर मैं इस इस पार्टीशन की बात करूं, राइट, आपको मैं दिखा देता हूं यहाँ पे, अगर मैं इस पूरे पार्टीशन की बात करूं, इस पूरे पार्टीशन की जो मैंने कलर किया यहाँ पे, इस पूरे पार्टीशन की, इस पूरे पार्टीशन में जो लोअर एज है उसको लेके चलने के लिए कहा है उसने, मतलब कि बोला कि भाई देखो ये वैल्यू तुम्हारा एम है, ठीक है, तो सामने वाला ये भी जो वैल्यू होगा ये क्या होगा, ये हमारा एम होगा, ये एम तो पैरेलल साइड साइड सामने वाला भी एम होगा, राइट। अब ये मेरा क्या है, तो ये मेरा जो है ए है और सी है, तो इसके बीच में अगर हम लोग निकालें कि कितना लेंथ होगा तो इसको हम लोग बोलेंगे ए माइनस सी का एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है। जैसे आप डिस्टेंस निकालते हो दो पॉइंट के बीच का, तो इसके बीच का लेंथ ये आ गया, तो इसका एरिया निकालना अब क्या हो गया, ईजी हो गया। तो उसने बोला कि भाई तुम इसका एरिया निकाल लो, इसका एरिया, ठीक है। तो इसका एरिया क्या आ जाएगा, तो इसका अगर आप एरिया निकालेंगे ना तो इसका एरिया आ जाएगा, एक तो हो गया लेंथ और इंटू विड्थ, चूंकि ये आपका रेक्टेंगुलर शेप है तो रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई, तो इसका एरिया निकल गया। इसी तरीके से उसने कहा ना कि तुम पार्टीशन करके सबका एरिया निकालते जाओ, तो उसने क्या किया, उसने वही किया, लोअर एज को चुनते गए और काम करते गए। जैसे देखिए अगर अगर मैं इसकी बात करूं, इस वाले पार्टीशन की, तो इसमें लोअर एज कौन होगा, ये देखिएगा तो ये बड़ा है, ये होगा मेरा लोअर, तो मैं लोअर को एल से लिख रहा हूँ, ठीक है। तो इसको लेके वो एरिया निकाल लेगा। फिर जब इन दोनों में कंपेयर करेंगे, ठीक है, जब मैं इस रीजन में बात आऊँगा तो इन दोनों में फिर से लोअर कौन होगा, तो ये देखिए ये बड़ा है तो ये आपका लोअर होगा अगेन ये साइड, तो इसी से एरिया निकाला जाएगा। इसमें देखेंगे तो इसमें छोटा कौन होगा, लोअर, तो लोअर आपका फिर से ये होगा, ठीक है, छोटा साइड, तो लोअर वाले से काम करने के लिए बोला। फिर जब इसमें आएंगे इसमें लोअर कौन सा होगा, इसमें लोअर ये होगा, ठीक है। इस तरीके से चलो उसने पार्टीशन बना बना करके एरिया निकाल लिए। अगर आप देखेंगे तो उसने एरिया क्या किया, सपोज कीजिए उसने एरिया निकाल लिया, इसका ऐसे निकाल लिया, फिर दूसरे वाले का निकाल लिया, फिर इसका निकाल लिया लोअर एज से, राइट, ध्यान दीजिएगा इससे।
इस तरीके से इसने एरिया निकाल लिया। तो ये जो पूरा ज़मीन है इसका एरिया इसने निकाल लिया। लेकिन उसको टेंशन क्या था ना, टेंशन ये था उसको कि मेरा तो कुछ ज़मीन क्या हो जा रहा है, मार खा जा रहा है। जैसे आप देखो, जैसे ये ये पोर्शन देखिए, ये जो मैं पोर्शन आपको दिखा रहा हूँ, ये ज़मीन इसकी मार खा गई, ये वाला पार्ट यहाँ पे इसको अच्छे अच्छे से देखिए, ये पार्ट इसका मार खा गया। यहाँ पे देखिएगा तो इसका ये पार्ट जो है ये ये मार खा गया, ये इसको इसको इसके पैसे नहीं मिले, ठीक है। तो ये सलाह जो है ज़्यादा मज़ा इसको नहीं आया, चूँकि देखिए ये जो पोर्शन है, चूँकि आपने लोअर एज लेके रखा हुआ है, तो जो भी अपर, जो भी बड़ा वाला सामने का एज है, ठीक है, तो उससे जो भी एडिशनल लेंथ है उसका लोअर के कंपेयर में, तो उसके करस्पॉन्डिंग में क्या हो रहा है, एक एरिया है जो कि ये हिसाब नहीं कर पा रहा है उसका और इसको ये नहीं बेच सकता, तो इसको इसकी कीमत नहीं मिल रही है। तो इसलिए जो लोअर वाला था उससे उसको थोड़ा घाटा हुआ। तो दूसरे दोस्त ने उसको अब सलाह दिया कि भाई तुम ऐसा करो कि लोअर को लेकर के मत चलो, बल्कि क्या चलो, बल्कि अपर को लेके चलो। तुम पार्टीशन करके ही बेचो, लेकिन जो अपर एज है, ठीक है, जो बड़ा साइड होगा पार्टीशन का, उससे एरिया निकालो, इससे तुम्हारा ज़मीन नहीं मार खाएगा, तुमको रेट भी अच्छा मिलेगा। तो अब इसमें उसने क्या किया, फिर से देखिएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए ये है रहा कर्व, ठीक है, ये मेरा एक्चुअली बाउंड्री है जो कि एक कर्व है, एक फंक्शन है, और इसका एरिया निकालना है। तो अगेन जो है जैसे उसने पार्टीशन किया था तो पार्टीशन पार्टीशन उसने इस बार भी किया, इस बार थोड़ा ज़्यादा पार्टीशन किया, कोई मैटर नहीं है, ठीक है, पार्टीशन कर सकता है, उसकी ज़मीन है, उसको बेचना है, रेट निकालना है, ठीक है, तो पार्टीशन उसने किया। तो अब इसमें उसने क्या किया कि इस बार अपर एज को लेके चल रहे हैं। जैसे आप देखेंगे अगर ना, तो आप देखिएगा तो जैसे ये जो पहला पार्टीशन है, तो पहला पार्टीशन आप देखिएगा ये वाला है, ये वाला, ये पहला पार्टीशन है, ठीक है, ये ए। तो इसमें हम देखें जो हमारा अपर एज है उसने उस, उसको पकड़ा, ये इस क्या है, ये मेरा अपर एज है, ये मेरा स्मॉल एम वैल्यू है इधर का, ये कैपिटल एम वैल्यू है इधर का, जैसे मैंने दोनों इंड का वैल्यू उसमें निकाला था। अब आप इसमें देखेंगे कि ये जो एज है, सपोज कीजिए इस एज की लंबाई को भी अपर एज मान लेता हूँ मैं यू, राइट, तो यू वन. तो अब उसने क्या किया कि इधर भी एम को बढ़ा दिया ऊपर तक, ताकि ये यू वन के बराबर के आ जाए, और यहाँ से यहाँ तक ये अगेन क्या हो गया यू वन, और ये पूरा बन गया रेक्टेंगल। तो अब उसने इसका एरिया निकाला, कैसे निकाला एरिया, तो एरिया का जो फॉर्मूला होता है अगेन लेंथ, तो लेंथ इसने लिया अपर वाला इस बार यू वन, ठीक है, जो कि आपका क्या है, जो आपका बड़ा वाला एज था उसको लिया इसने, और इंटू फिर से इसके बीच का लेंथ, तो ए और सी के बीच का लेंथ क्या होगा, Absolute gap A minus C, जैसे आप डिस्टेंस फार्मूला निकालते हैं तो लंबाई इंटू चौड़ाई किया, एरिया निकल गया। अब इसी तरीके से इसने जो भी पार्टीशन किए ना तो उसमें इसने बड़े वाले को चुना। जैसे आप देखेंगे ये यू वन है, यू वन के तुलना में देखिएगा ये जो यू टू है, ये जो लंबाई है ये बड़ा है, तो उसने इसको पूरा लिया, राइट। अब जैसे ही वो इसको पूरा लेता जाएगा तो होगा क्या, यह समझिए, ठीक है। अब वो देखिए वो ये सारा एरिया लेते जा रहा है। पहला में तो उसने इसे ये ले लिया, दूसरे में इसने देखिए ये पूरा एरिया ले लिया, ऊपर का भी एरिया, मतलब कर्व के ऊपर का, इसके ज़मीन के बाहर का जो एरिया है वो भी आ रहा है। जब इसमें ये बड़े वाले को चूज़ करेगा यानी इसको, तो इसमें भी इसने ये पूरा एरिया ले लेना है, ठीक है। इस तरीके से ये एरिया क्या करते जा रहा है, कवर करते जा रहा है। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बिल-, बिल्कुल क्या है, बहुत बारीक था यहाँ पे पता करना कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, तो इसलिए बीच में इसने एक और लाइन डाल के एक पार्टीशन बना दिया है। पार्टीशन में भी पार्टीशन कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ताकि बड़ा वाला एज इसको समझ में आए। और ये थोड़ी सी भी ज़मीन नहीं छोड़ना चाहता है भाई, ठीक है, ये चाहता है मेरी पूरी ज़मीन इस बार नप जाए। तो ये देखिए ये बड़ा एज है, थोड़ा सा बड़ा है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इससे, ठीक है। तो इसने ये वाला पूरा पोर्शन लेकर के पूरा एरिया निकाल दिया। फिर ये इन दोनों में भी देखिएगा तो इधर ही वाला बड़ा है, ठीक है, ताकि इसका जो कर्व है ये नीचे आ जाए, तो इसने पूरा एरिया इसी से निकाल दिया, ठीक है। जो बड़ा एज है उससे ये निकालते जा रहा है। इन दोनों में अगर तुलना करें तो ये देखिए ये छोटा एज हो जाता है और ये हो जाता है पूरा बड़ा एज, तो इससे इसने रेक्टेंगल बनाया और पूरा एरिया निकाल डाला, ठीक है, आप समझिएगा, है ना। फिर इन दोनों में देखिएगा तो ये जो है आपका ये छोटा एज है और ये पूरा मेरा क्या है, बड़ा एज है, तो बड़ा एज को इसने लिया और पकड़ करके इसने पूरा एरिया निकाल डाला, ये इस तरीके का, ठीक है। तो अब देखिए इसने इसमें तो एरिया निकाल लिया, एरिया तो आपने निकाल लिया, ठीक है, हाँ भाई मेरे को इतना पैसा चाहिए, लेकिन सामने वाला भी बेवकूफ़ नहीं है ना, तो ख़रीदने वाले ने बोला कि भैया ये तो तुम जो ज़मीन, ये जो ये जो तुम ले रहे हो कीमत इसकी, तो ये तो भाई तुम्हारा हिस्सा ही नहीं है, ये तो ये तो तुम्हारा नहीं है, ये तुम ले रहे हो ये तुम्हारा नहीं है, ये, ये इसका जो तुम ले रहे हो ये तो किसी और के यहाँ तुम घुस रहे हो अगर उसकी ज़मीन है तो, ठीक है। फिर यहाँ से भी देखेंगे थोड़ा सा पार्ट बनेगा, यहाँ पे भी थोड़ा सा पार्ट बनेगा, राइट। फिर ये आप देखेंगे तो टेंशन क्या हो रहा है कि इसमें क्या है, ये ज़्यादा ज़मीन नाप ले रहा है खुद के ज़मीन से भी एक्स्ट्रा, तो इसमें भी भाई परेशानी आ गई कि तुम थोड़ा ये कर रहे हो, ज़्यादा ज़मीन ले रहे हो। तो दूसरे तो ज़मीन तो पूरी नप गई इसकी, इसमें लेकिन एक्स्ट्रा ज़मीन, इसमें ज़मीन इसकी पूरी नप रही थी, उसमें कुछ कम ज़मीन ही इसकी नपी। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे तो थोड़ा सा मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि यहाँ पे अगर थोड़ा ये और कोशिश करे तो और अच्छे से ज़मीन को नाप सकता है। कैसे, देखिए अगर हम लोग ये देखें तो नीचे वाला फिगर आप देखिए, ठीक है, ये फिगर को, इसमें भी वही ज़मीन है लेकिन सिर्फ तीन ही पार्टीशन इसमें किया गया है, ठीक है। अगर मैं यहाँ इधर लोअर तरफ से चलूँ, ठीक है, तो अभी आप ध्यान दे के चलिएगा, इधर हम लोग बात कर रहे हैं किसका, लोअर वाले का, कि अगर लोअर एज को लेके चलें, और इधर अगर हम लोग लेके चलें अपर एज को, तो अगर तीन ही पार्टीशन किया जाए तो आप देखेंगे कि इस तीन पार्टीशन में अगर मैं लोअर को लेके चलूँ, जैसे ये मेरा लोअर है, ये ये मेरा क्या हो गया, लोअर, राइट। तो अगर मैं लोअर को लेके चलूँ तो ये पूरा ज़मीन का जो हिस्सा है, ये वाला, ये ज़मीन का हिस्सा इसका नहीं नप पाएगा, ठीक है, ये बच जाएगा, राइट, ये रिमेन हो जाएगा। इसी तरीके से आप देखेंगे इस पार्टीशन में भी अगर मैं लोअर को लेके चलूँ तो लोअर मेरा ये है, ठीक है, लोअर साइड मतलब कि जो छोटा है, ठीक है, ये पूरा बड़ा साइड हो जाता है ये। तो अगर लोअर को लेके चलेंगे और रेक्टेंगल बना देंगे लोअर साइड के करस्पॉन्डिंग में, तो हमारा फिर से ये जो है पोर्शन क्या होगा, ये पूरा ये पूरा नहीं नप पाएगा, राइट। इसी तरीके से जब मैं इसकी बात करता हूँ, इस थर्ड वाले की, तो इसमें भी अगर आप लोअर को लेते हैं, ठीक है, तो लोअर के करस्पॉन्डिंग में क्या होगा, आपका ये एरिया नहीं नप पाएगा, करेक्ट है। तो हम लोग ये देख रहे हैं कि ये हमारा नहीं काउंट हो पा रहा है, ठीक है, इसको हम लोग नहीं बेच पा रहे हैं। तो ये जो पोर्शन है जो मैंने शेडेड किया है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो हमारा शेडेड पोर्शन है ये क्या हो पा रहा है, ये हमारा काउंट नहीं हो पा रहा है, ठीक है, not count in area, area में आपका काउंट नहीं हो पा रहा है, इसकी वजह से इसको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे एक चीज़ और देखें अच्छे से तो समझ में आपको आएगा कि देखिए जब आपने तीन पार्टीशन किया तो आपका ज़्यादा ज़मीन मार खा रहा है, लेकिन आपने जब पार्टीशन बढ़ा दिया तो आपकी ज़मीन उसके तुलना में कम मार खा रही है। थोड़ी और मेहनत की जाए और इसमें अभी जो एक दो तीन चार पाँच, पाँच पार्टीशन आपको दिख रहा है, ठीक है, नीचे कितने पार्टीशन थे, नीचे थे थ्री पार्टीशन, नीचे थ्री पार्टीशन थे, ज़मीन ज़्यादा मार खा रही थी। ऊपर आपने पाँच पार्टीशन कर दिया तो ज़मीन क्या हो गया, ज़मीन आपकी कम मार खा रही है। अगर आप दस कर दोगे तो और कम मार खाएगी, अगर आप सौ कर दोगे तो बहुत कम मार खाएगी, अगर आप लाख कर दोगे तो बिल्कुल नहीं के बराबर मार खाएगी, और अगर हम करोड़ों कर दें, करोड़ों इसमें कर दें पार्टीशन, तब तो ये लगता है मार ही नहीं खाएगा, बिल्कुल सारा सारा ज़मीन नप जाएगा। इसी तरीके से अगर आप अपर एज को लेके चलते हैं, ध्यान दीजिएगा, तो अपर एज से मैं अगर पार्टीशन करूं तो देखिए इधर वाला अपर एज, अपर एज में आप देखिएगा, इससे पार्टीशन करने में क्या हो रहा था कि आप इससे रेक्टेंगल बना रहे थे अपर एज के करस्पॉन्डिंग में, तो आपका जो इतना ज़मीन है ये आप क्या कर रहे थे, एक्स्ट्रा माप दे रहे थे अपनी ज़मीन के अलावा, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप इस पार्टीशन में देखो तो अपर एज के करस्पॉन्डिंग में ये आपका ज़्यादा नपा रहा था। अगर आप इसमें देखो इस पार्टीशन में, तो इसमें भी क्या हो रहा है, अपर के अलावा अपर एज के करस्पॉन्डिंग में ये आपका ज़मीन ज़्यादा नप जा रहा है। तो इन तीनों केस में अगर आप देखेंगे तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें आप कुछ एडिशनल काउंट कर पा रहे हो, ठीक है, उसमें तो आपका शॉर्ट हो रहा था, और इसमें क्या हो रहा है, इसमें आपका एडिशनल काउंट हो जा रहा है, यानी आपके ज़मीन से ज़्यादा ही नप जा रही है, ठीक है। तो हम लोग अगर कंपेयर करें अपर जो है एज भी लेके अगर चला जाए तो यहाँ पे आप देखिए थ्री पार्टीशन है, तो थ्री पार्टीशन में आप जितना ज़्यादा एक्स्ट्रा नाप ले रहे हो उसके कंपेयर में यहाँ पे one two three four five six seven seven partition आपने किया है, तो क्या हो रहा है कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो ब्लू वाला रीजन है बहुत कम ही ज़मीन एक्स्ट्रा जा रहा है, ठीक है, किसी और का। तो हो ये रहा है यहाँ पे कि जैसे जैसे हम पार्टीशन बढ़ाएंगे तो ये भी जो ऊपर का जो ज़मीन है जो किसी का एडिशनल आ रहा है तो वो एडिशनल काउंट क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। तो अब आपके पास में यहाँ पे दोनों फ्रेंड का ऑप्शन सही है, ठीक है, इस मैटर पे कि आप क्या करो, पार्टीशन को बढ़ा दो। अगर आप पार्टीशन बढ़ा देते हो तो आपका एक्यूरेसी जो है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो क्या कंक्लूजन निकला, कंक्लूजन निकला जो कि जो एक्यूरेसी है, जो एक्यूरेसी है उसको हासिल करने के लिए क्या होना चाहिए, पार्टीशन आपका ग्रेटर होना चाहिए। पार्टीशन जो है, पार्टीशंस क्या होना चाहिए, ये आपका बहुत बड़ा होना चाहिए। जितना बड़ा होता जाएगा वो आपके लिए उतना अच्छा होगा। और दोनों सजेशन अच्छे हैं, चाहे तो आप लोअर एज से करिए या ग्रेटर एज से, दोनों केस में आप नाप सकते हो, लेकिन आपको पार्टीशन ज़्यादा लेना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, और अगर हम बहुत ज़्यादा पार्टीशन लेंगे तो आप सोचिए क्या होगा। अगर हम ले लेते हैं इनफाइनाइट पार्टीशन, मतलब मैंने बहुत अरबों खरबों पार्टीशन कर दिया, तो जब इधर से चाहे आप जाओ चाहे आप उधर से आओ, आप जो है इधर से जो है अपनी ज़मीन जो है आपकी जो नप रही है वो लगभग जीरो हो जाएगी, जो नहीं नपेगी, मतलब कि ठीक है, जो छूट रहा था पोर्शन हमारा वो लगभग जीरो हो जाएगा। इधर से मेरे ज़मीन के एक्स्ट्रा जो आ रहा था, ठीक है, अगर इनफाइनाइट पार्टीशन होता है तो वो एक्स्ट्रा वाला क्या हो जाएगा, लगभग जीरो हो जाएगा, सिर्फ मेरी ज़मीन ही नपेगी। तो अब यहाँ पे देखिए यही Riemann का कॉन्सेप्ट है। इसी पार्टीशन को जो आप पार्टीशन कर रहे हो ना, जैसे जैसे पार्टीशन आप बढ़ा रहे हो, ठीक है, तो पार्टीशंस को अगर मैं बढ़ाऊंगा, पार्टीशंस को मैं क्या करूंगा, अगर इंक्रीज करूंगा, तो इसका नाम क्या देंगे, इसका नाम देंगे कि हम रिफाइनमेंट कर रहे हैं पार्टीशन का, राइट। तो रिफाइनमेंट ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है हमारे पास में, पार्टीशन ये हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है। और दो तरह के पार्टीशन अब यहाँ पे हो गए, अगर आप देखेंगे तो एक आपका हो गया लोअर पार्टीशन, राइट, एक मेरा क्या हो गया लोअर पार्टीशन, और दूसरा क्या हो गया मेरा अपर पार्टीशन। तो पहले तो कुछ इंपॉर्टेंट नोट आप यहाँ पे बना लीजिए इसको लेकर के, जो मैंने आपको समझाया है, उसके बाद फिर मैं आगे और समझाता हूँ आपको। तो देखिए, तो चलें, तो बात जहाँ से शुरू हुई थी फिर वहीं पे नेसेसिटी आपको समझ में आ गई। और Riemann_integration यही पूरा कॉन्सेप्ट है लोअर सम और अपर सम को इक्वल करने का, ठीक है, कि आप चाहे लोअर एज से काम करो या अपर एज से काम करो, आपकी ज़मीन पूरी नपनी चाहिए। ये नेसेसिटी है Riemann_integration की फॉर एनी इर्रेगुलर शेप। तो अब भाई आपके पास कोई भी इर्रेगुलर शेप है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपकी ज़मीन बिक जाने वाली है। चलिए अब देखिए, अब इसमें क्या-क्या कुछ मेन बातें हैं।
तो Riemann_integration की नेसेसिटी मैंने यहाँ पे लिख दिया है, आप इसको बस देख लें क्या है। To find area of an irregular shape and thus can be apply for a regular shape. तो डेफिनेटली अगर इरेगुलर शेप के लिए आप इसको अप्लाई कर रहे हो तो रेगुलर के लिए तो करना ईजी ही होगा। Number two, to find area of any bounded region, right. कोई भी कर्व है आपका तो पहले आप उसको बाउंड करेंगे ना। बाउंड का मतलब क्या होता है कि उसका पहले लोअर जो है एज निकाल लेंगे और फिर अपर एज निकाल लेंगे, ठीक है, इस तरीके से। Number three, exact area of land can be find by taking large number of partitions. जैसे मैंने आपको बताया कि पार्टीशन बहुत अच्छे रखोगे, बहुत ज़्यादा रहेगा तो आपको उस केस में एग्जैक्ट एरिया भी मिल जाएगा, कोई इशू नहीं आने वाला है। आगे देखिए, अगर हम लोग इंटरवल की बात करें, जैसे हम लोग यहाँ पे जनरली एक इंटरवल देख रहे थे ए और बी, ठीक है। अगर मैं इस इंटरवल की बात कर रहा हूँ जिसमें मेरा लोअर लिमिट एक्स एक्सिस के अलोंग में ए है और अपर लिमिट बी है, करेक्ट है। तो अब इसका रिफाइनमेंट करना है। रिफाइनमेंट करने का मतलब क्या है कि इसको हम इंटरवल में बांटेंगे। यहाँ पे देखिए, सपोज कीजिए कि ए मेरा क्या है, ए है मेरा एक्स नॉट और बी है मेरा एक्स एन, ठीक है। A is x naught and B is x n. तो इसके बीच में हम लोगों ने ले लिया इस तरीके से बढ़ते हुए क्रम में x one, x two, x three, तो ये सारे क्या हो गए, बीच के हो गए x one, x two, x three, इस तरीके से, राइट। ये डिनोट करेगा पार्टीशन ऑफ ए बी को। देन इस केस में हम लोग क्या बोलेंगे कि जो पार्टीशन के पास में एलिमेंट है वो कौन है, तो एक्स नॉट से लेके एक्स एन तक, एक्स एन तो आपका खुद बी है, एक्स नॉट आपका खुद ए है और इसके बीच का एलिमेंट। तो आप देखेंगे यहाँ पे एन प्लस वन एलिमेंट है। याद रखिएगा कि अगर पार्टीशन में एन प्लस वन एलिमेंट है तो वो एन इंटरवल्स बनाएगा। कितना बनाएगा, एन इंटरवल, एक कम, एन प्लस वन पॉइंट है तो एन इंटरवल बनाएगा। जैसे आप देख सकते हो पहला इंटरवल कौन होगा, तो पहला इंटरवल होगा, उसका लेंथ होगा डेल्टा वन, इसको हम लोग लिखेंगे x naught minus x one, right. देखिए यहाँ पे एब्सोल्यूट लिया गया है क्योंकि डिस्टेंस क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो हमको बस पॉजिटिव डिस्टेंस देखना है, गैप देखना है कि पॉजिटिव गैप कितना है, ठीक है। तो एक्स नॉट में जैसे मान लीजिए मेरे पास में ये पॉइंट है, एक्स नॉट है, इसके बाद मेरे पास में एक्स वन है, इसके बाद मेरे पास में एक्स टू है, तो मैं इन दोनों को घटा दूंगा, ठीक है, ओके, एक्स एक्सिस के अलोंग में आइदर पॉजिटिव निगेटिव है उससे मैटर नहीं है। तो उससे क्या होगा, आपको निकल जाएगा कि गैप कितना है। जैसे मान लीजिए ये मेरा मान लीजिए थ्री है, इसके बाद मेरा मान लीजिए फाइव है, फिर मेरा मान लीजिए नाइन है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका एब्सोल्यूट गैप क्या आएगा, फाइव माइनस थ्री आपका टू आएगा, so it is delta one. फिर इन दोनों का बीच का गैप निकालिएगा तो डेल्टा टू, पाँच और नौ के बीच का कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, ठीक है।
इस तरीके से गैप निकाल लेना है, ठीक है, जो भी आपने पार्टीशन लिया है। तो पहला इंटरवल का लेंथ आ जा रहा है डेल्टा वन, दूसरे इंटरवल का लेंथ डेल्टा टू, तीसरे इंटरवल का लेंथ डेल्टा थ्री, ठीक है, लास्ट वाले इंटरवल का लेंथ डेल्टा एन। तो शॉर्ट में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि जो डेल्टा आई है वो क्या है, वो है आपका length of intervals, length of interval, जो भी आप सेक्शन लेंगे उसकी लंबाई को डेल्टा आई बताएगा। तो लेंथ ऑफ यहाँ पे आईथ इंटरवल को हम लोग क्या बोलेंगे, डेल्टा आई बोलेंगे, करेक्ट है, ठीक है। चलिए अब देखिए सजेशन हो गए थे। अब यहाँ पे हम लोग ये देखें कि एक्चुअली जो एरिया निकालने का टेक्निक है तो वो दो है, एक है आपका एल फॉर लोअर सम। तो मैंने यहाँ पे देखिए फंक्शन एफ ले रखा है, चूँकि हमारा y equal to f x कोई कर्व है ये, और पी पार्टीशन, तो लोअर इसको हम बोलेंगे लोअर सम, ठीक है, विथ पार्टीशन पी, ठीक है। तो लोअर सम है यानी ये आपका लोअर एज से निकलेगा, ठीक है। और अगर मैं इस तीन पार्टीशन के लिए बात करूं तो चूँकि तीन छोटा सा समझना इजी हो जाएगा, तो इस तीन पार्टीशन के लिए, ठीक है, यहाँ पे जो एरिया बनेगा, लोअर सम बनेगा, वो क्या बनेगा, तो देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है। पहले हम लोग अगर इसको देखें तो इसमें लोअर वाला आपका एम है, तो एम से मल्टीप्लाई कर देना है इसके बीच का डिस्टेंस, तो डिस्टेंस क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका ए माइनस सी आ जाएगा इसके बीच का गैप, ठीक है। जब आप इसमें आओगे तो इसमें लोअर कौन है, इधर देखिए एम वन है, इधर आपका एम टू है, तो हमको लोअर से अगर काम करना है तो मैं एम वन लूँगा, ठीक है, और इनके बीच का जो गैप है सी माइनस डी, इससे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो इस वाले पोर्शन में लोअर एज एम वन से आपका एरिया बन जाएगा M one into C minus D, और ये थर्ड वाले में लोअर आपका ये एम टू है, तो एम टू के करस्पॉन्डिंग में इसका एरिया आ जाएगा लेंथ एम टू इंटू इन दोनों के बीच का गैप क्या होगा, बी माइनस डी का एब्सोल्यूट, यानी जो भी पॉजिटिव पॉजिटिव गैप होगा वो लेंगे, तो एब्सोल्यूट लेने का यही पर्पस होता है। तो सिंपली हम लोग इसको देख रहे हैं कि जो लोअर सम है वो उसको आप डिफाइन कर रहे हो। तीन पार्टीशन के लिए मैंने लिखा है, तो पार्टीशन ज़्यादा भी होगा तो इसी तरीके से चलेंगे। तीन को समझाना ईजी था, दिखाना भी ईजी था, इसलिए मैंने तीन लिया है, बट मैंने आपको समझा दिया कि जितना पार्टीशन ज़्यादा होगा उतना ही इंटी आपका जो सम है, जो कैलकुलेशन है वो ज़्यादा एक्यूरेट आएगा। तो अब देखिए, तो यहाँ पे इसको आप शॉर्ट में लिखेंगे तो ऐसे लिखेंगे, राइट। लोअर सम का फॉर्मूला क्या हो गया, तो लोअर सम का फॉर्मूला यहाँ पे आप याद कर लीजिए, एम आई डेल्टा आई, ये आपका लोअर सम का फॉर्मूला हुआ। Lower sum is equal to sigma I M I delta I, जितना भी आई बनेगा उसके लिए। जहाँ पे एम आई क्या होगा, तो एम आई होगा इन्फीमम, ध्यान दीजिएगा क्या होगा, मैं समझा देता हूँ। एम आई होगा हमारा infimum of infimum of f in delta I, ये ध्यान दीजिए।
करेक्ट है। इन्फीमम, ठीक है। इन्फीमम का मतलब क्या है, आप देख पा रहे हो ना कि जो भी आप लेंगे, मतलब इसका मतलब ये है कि जो भी आप पार्टीशन लेंगे तो उस पार्टीशन में जो एफ का छोटा वैल्यू होगा, राइट। जैसे आप देखिएगा यहाँ पे, जैसे देखिए यहाँ पे अगर सी की मैं बात करूँ तो ये वैल्यू क्या है, ये वैल्यू एफ सी है। ये ए के लिए बात करूँ तो अगर मेरा फंक्शन एफ एक्स है तो इसका वैल्यू क्या है, ये है आपका एफ ए, राइट। तो एम आपका क्या कहला रहा है, एम आपका कहला रहा है एफ ए और एम वन कहला रहा है मेरा क्या, एफ सी, ठीक है। तो एम क्या है, छोटा वैल्यू है, एफ ए क्या है, डेफिनेटली एफ सी से छोटा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इस पार्टीशन के लिए हम लोग बात करें, इस पार्टीशन के लिए यहाँ से लेके यहाँ तक के लिए, तो इसमें जो इन्फीमम है, छोटा है, ठीक है, दोनों फंक्शन में, तो वो कौन है, वो है आपका एफ ए। और एफ ए को हम क्या लिखेंगे, स्मॉल एम लिखेंगे, करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे वही बोल, बोला गया है कि आपको जो एम आई है वो क्या है, वो पार्टीशन में जो दोनों एज होगा उसमें छोटा वाला लेना है, यानी लोअर को लेना है। सिंपली आप बोलेंगे तो इन्फीमम एफ, एफ का मतलब क्या होगा, आपको लोअर एज लेना है, ठीक है। और डेल्टा आई क्या हो गया, तो ये हो गया आपका लेंथ ऑफ आयथ इंटरवल, ये तो मैंने आपको बता दिया। इसी तरीके से अगर आप अपर एज को लेकर चलते हो तो आपको अपर सम बनेगा, upper sum with upper edge. और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो इसमें आप अपर एज को लेकर चलोगे तो जैसे इसको, इसकी मैं बात करूं इधर से, तो अपर एज एम हो गया और इसके बीच का डिस्टेंस, ये लंबाई हो गया, ये चौड़ाई, तो ये जो पूरा रेक्टेंगुलर शेप है इसका एरिया हो जाएगा capital M into B minus D का एब्सोल्यूट वैल्यू, राइट, ठीक है। तो ये पूरा जो है आपको इसका पूरा का निकल जा रहा है ना, इसका पूरा का आपका एरिया निकल गया पहले वाले का। इसी तरीके से आप दूसरे वाले का निकालोगे तो इसमें भी आप अपर एज से काम करोगे, ठीक है। तो अपर एज आपका एम वन है और इसके बीच का गैप हो गया सी माइनस डी। तरीके से आप तीसरे वाले का निकालोगे तो पूरा आपका एरिया निकल जाएगा अपर एज एम टू से M two A minus C, ठीक है, इस तरीके से। तो अपर एज में आपको एक्स्ट्रा ज़मीन तो ना रही है, वो हम लोगों ने समझ लिया, लेकिन अपर एज से आप काम करेंगे तो आपको इस तरीके से एरिया मिलता जाएगा रेक्टेंगुलर वाइज। इसको आप लिख सकते हो शॉर्ट में sigma I M I delta I. तो यहाँ पे जो एम आई है ये सुप्रीमम होगा। सुप्रीमम का मतलब क्या कि आपको अपर एज लेना है, ठीक है, जो बड़ा वाला है उसको लेना है, छोटा वाले को नहीं लेना, ठीक है। डेल्टा आई में जो भी बड़ा होगा उसको लेंगे, ठीक है ना। और डेल्टा आई क्या है, तो मैंने बता दिया लेंथ ऑफ आईथ इंटरवल है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आ गया जो आपको याद रखना है कि लोअर सम क्या होता है, sigma I M I delta I होता है। यहाँ पे आपको एम आई इन्फीमम वैल्यू होगा और delta I length of interval. और आपका अपर जो सम होता है वो sigma M I delta I, यहाँ पे कैपिटल एम से डिनोट कर रहे हैं तो ये सुप्रीमम लेंगे यहाँ पे, यानी बड़ा एज लेंगे उस इंटरवल में, राइट, और लेंथ ऑफ इंटरवल। इस तरीके से आपका लोअर सम और अपर सम का कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हो गया है, ठीक है। अब चलिए कुछ फैक्ट देख लेते हैं।
फैक्ट ये है कि अगर जैसे मान लीजिए पी स्टार है तो पी स्टार क्या करेगा, डिनोट करेगा रिफाइनमेंट इन पार्टीशन पी। तो मैंने आपको समझा दिया कि जैसे आप पार्टीशन को बड़ा करेंगे तो आपका जो एक्यूरेसी है वो बढ़ता चला जाएगा। तो बड़ा करना पार्टीशन का मतलब क्या है कि उसमें रिफाइनमेंट करना। तो उसको मैं नया जो पार्टीशन लेंगे जिसमें ज़्यादा ज़्यादा पार्टीशंस होंगे उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिफाइनमेंट बोलेंगे, ठीक है। That is number of partition in P star is more greater than P. Then अब क्या होगा, तो डेफिनेटली जो लोअर सम होगा, एल मीन्स क्या, लोअर सम, ठीक है, ये लोअर सम की बात कर रहे हैं। जो लोअर सम होगा तो अगर विथ पार्टीशन टू आपने लिया है तो डेफिनेटली उसके तुलना में जो लोअर सम आएगा विथ पार्टीशन थ्री वो बड़ा आएगा, ठीक है। ये आप समझिए अच्छे से, ठीक है। जैसे जैसे आप पार्टीशन करते जाओगे तो क्या होगा, एक्चुअली हमको करना क्या था आप समझिए अच्छे से, ठीक है। यहाँ पे मैं समझा देता हूँ। देखिए हो क्या रहा था कि हमको सम निकालना था। सम मतलब क्या, हमको एरिया निकालना है, ठीक है। आप ऐसे कहो ना, तो किसमें एरिया ग्रेटर आ रहा है, तो डेफिनेटली इसमें तो बहुत सा ज़मीन मार खा जा रहा है लोअर वाले में। तो जैसे मैंने पार्टीशन बढ़ा दिया तो क्या हो गया, मेरा ज़्यादा एरिया नप रहा है। तो जैसे जैसे हम पार्टीशन बढ़ाएंगे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, लोअर साइड में क्या होगा, जैसे जैसे आप पार्टीशन बढ़ाएंगे लोअर साइड में, वैसे वैसे क्या होगा, आपका एरिया बढ़ता चला जाएगा। मतलब चूंकि आप ज़मीन को नापना चाह रहे हो तो आपकी ज़मीन के का एरिया ज़्यादा आपको मिलता चला जाएगा, ठीक है। जबकि आप इधर ध्यान दीजिएगा अपर सम में, अपर सम में क्या हो रहा था, आप तो अपर सम में तो अपना एरिया तो इसमें भी पूरा माप लिए थे और एक्स्ट्रा माप रहे थे आप, ठीक है। तो इसमें एक्स्ट्रा कम होता है, तो एक्स्ट्रा कम होने का मतलब क्या है कि बात समझिएगा, ठीक है। जैसे जैसे हम ये करेंगे, रिफाइनमेंट करेंगे, ठीक है ना, जैसे जैसे हम पार्टीशन बढ़ाएंगे तो हमारा एरिया क्या होता जाएगा, हमारा जो एरिया है वो घटता चला जाएगा। इसमें आपको ध्यान देना है, क्यों घटता चला जाएगा, इसलिए कि इसमें आप एक्स्ट्रा माप रहे थे तो इसमें आपको घटाने की ज़रूरत है, क्योंकि आप इसमें क्या कर रहे थे, एडिशनल काउंट कर रहे थे, और एडिशनल काउंट को क्या करने की ज़रूरत है, एडिशनल काउंट को धीरे धीरे हम घटाएंगे तभी तो एक्यूरेट के पास आएंगे, क्योंकि हम तो भाई शुरू में ही एक्स्ट्रा बहुत माप लिए। जैसे इसमें देखिए, ठीक है, रिफाइनमेंट आप कर भी रहे हैं तब भी आपका कुछ कुछ एक्स्ट्रा माप आ रहा है जो आपको ब्लू कलर में दिख रहा है। तो इसमें एक्स्ट्रा वाले को घटाना है तब हम अपने पर आएंगे, और इसमें जो कम हो रहा था, इसमें जो घट रहा था उसको क्या है, बढ़ाना है। तो अगर आपका कोई चीज़ घट रहा है तो आप उसको बढ़ा के एक्यूरेट करते हैं, और अगर आपका कुछ बढ़ रहा है तो उसको आप घटा के एक्यूरेट करते हैं। तो आपको पता है ना, तराजू में तौलते हो भाई, ज़्यादा हो गया तो सामान निकालना है, ठीक है, और कम हो गया तो सामान डालना है, ये तो पता है ना। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें लोअर एज लेके चल रहे हैं तो इसमें सामान क्या हो जा रहा है, कम हो जा रहा है। भैया मेरा ही ज़मीन पूरा नहीं नप रहा है ना, तो हमको और डालना पड़ेगा। तो रिफाइनमेंट करने से इसमें एरिया बढ़ेगा, याद रखिएगा।
और इसमें जब एरिया का मतलब क्या, एरिया ऑफ लैंड, आपका जो लैंड का एरिया कैलकुलेट करना है उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है ना, एक्स्ट्रा पे मत जाइएगा। और इसमें क्या होगा, इसमें आपको रिफाइनमेंट करने से आपका एरिया घटेगा। क्यों घटेगा, क्योंकि आप शुरू में ही बहुत एक्स्ट्रा नाप लिए थे ना, तो निकालते जाइए उसमें से ताकि आपका एक्यूरेट आ जाए। तराजू वाला सिस्टम याद रखिएगा, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखिएगा, बहुत सिंपल सा चीज़ है और बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोअर में जैसे जैसे रिफाइनमेंट बढ़ाएंगे क्या होता जाएगा, एरिया आपका बढ़ता चला जाएगा। देखिए तीन पार्टीशन लिए तो एरिया बढ़ेगा लैंड का, चार पार्टीशन लेंगे तो एरिया और बढ़ेगा। इसी तरीके से अगर पी पार्टीशन है उसमें और हम बहुत ज़्यादा रिफाइनमेंट कर दिए तो मेरा एरिया क्या होता जाएगा, बढ़ते हुए एक्यूरेट की तरफ जाएगा। जबकि आप अपर में बहुत ज़्यादा नाप लिए थे तो अपर में आप जैसे जैसे रिफाइनमेंट करेंगे तो आपका एरिया क्या होगा, घटेगा। देख रहे हैं ना, सीक्वेंस उल्टा जा रहा है, ये बड़ा है, फिर ये चार पार्टीशन करेंगे तो और घटेगा, फिर ठीक है पी का रिफाइनमेंट करेंगे तो इसमें आपका जो एडिशनल एरिया है वो घटता चला जाएगा। तो लोअर वाला रिफाइनमेंट से बढ़ता है, अपर वाला रिफाइनमेंट से घटता है, याद रखिएगा, ठीक है। तीसरी बात यह है कि हमेशा किसी भी केस में लोअर से तो अपर वाला बड़ा ही रहेगा, ठीक है, नो डाउट, क्योंकि ये लोअर एज से किया गया है या अपर एज से किया गया है। That is lower sum always smaller than upper sum irrespective of matter that how much partition is covered in lower sum और अपर सम। तो लोअर सम हमेशा अपर सम से छोटा रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। चलिए अब आगे चलिए। अब यहाँ पे देखिए चौथा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये, ये भी मैंने आपको यहाँ पे समझाया है कि जैसे देखिए हम लोग अगर बात करें, जैसे मेरा जो लोअर जो जो मिनिमम वैल्यू है वो एम है, आपको पता है मैक्सिमम वैल्यू फंक्शन का एम, ठीक है। यहाँ पे सब मैंने ये लिया है। यहाँ पे एक सीक्वेंस है जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको आप याद रख सकते हैं क्योंकि इसका यूज़ होता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है तो हमने इसको समझा दिया यहाँ पे। ये आप देखेंगे तो ग्राफिकली बहुत ईजिली समझ में आएगा। जैसे b minus a into m का मतलब क्या है कि जो है बगैर हम अगर पार्टीशन करके देखें, ठीक है, तो छोटा वाला ये m हो गया, तो इधर भी m ले लिए, इसकी लंबाई का इधर भी m ले लिए, अब बीच का गैप ले लिए b माइनस ए, तो इसमें जो एरिया मिला वो हमको यही एरिया मिला जो कि ऊपर में शेडेड है, राइट, ठीक है। अच्छा अब देखिए इसके तुलना में अगर मैं यहाँ पे लोअर सम करता हूँ, ठीक है ना, तो जो लोअर जहाँ हम इसका हम ये करते हैं लोअर पार्टीशन करते हैं, तो लोअर पार्टीशन में आप देख रहे हैं कि जो वाइट वाला पोर्शन दिख रहा है ये हमको बच जा रहा है, ठीक है। लेकिन डेफिनेटली इसके कंपेयर में इसमें एरिया क्या है, ज़्यादा कवर हुआ है। तो बिल्कुल पार्टीशन नहीं करेंगे तो ये आएगा, ये आप कह सकते हो नो पार्टीशन, ठीक है। जहाँ आप पार्टीशन करते हो, ठीक है, लोअर सम करते हो आप, लोअर सम, तो आपका क्या होता है, उसका वैल्यू इससे बड़ा होगा डेफिनेटली, क्योंकि इसमें ज़्यादा एरिया आ रहा है। इसके कंपेयर में अपर सम हमेशा बड़ा होगा, तो मैं तो मैंने आपको बताया था कि अपर हमेशा आपका लोअर से भी बड़ा रहेगा, ठीक है। तो upper sum for function f with partition P, ये इसका मतलब होता है। और ये जो है ये सबसे बड़ा होगा, क्योंकि इसमें आप देखिए इसमें आप अपर एज को लेके जा रहे हैं जो कि कैपिटल एम है, और इससे जब हम एरिया बनाएंगे तो ये पूरा रेक्टेंगल बनेगा।
और इसका जो भी है बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा आप माप ले रहे हो तो ये सबसे बड़ा वैल्यू है, ये आपको दिखेगा। तो वैल्यू वाइज इस सीक्वेंस को याद रखिएगा, ठीक है। फिगर से मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है, ठीक है, क्लियर है जी। चलिए अब देखिए यहाँ पे जैसे एक एग्जांपल करेंगे तो और भी ज़्यादा क्लैरिटी आएगा। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल दे रखा है, आपको लोअर सम निकालना है और अपर सम निकालना है for the function f x equal to x, interval zero से वन है, और पार्टीशन भी आपको दे दिया है कि जीरो और वन का पार्टीशन कैसे किया गया है। जीरो है, ये वन है, और बीच में लिया गया है वन बाई थ्री और टू बाई थ्री, तो ये इसका पार्टीशन है, करेक्ट। अब कुछ करना नहीं है, बहुत ईजिली यहाँ पे देखिए काम होता है। कैसे करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे दोनों निकाल दिया है, लोअर सम भी निकाल दिया है और अपर सम भी निकाल दिया है। लोअर सम का फॉर्मूला क्या होता है, एम आई डेल्टा आई, जिसमें आप लोअर एज को लेके चलते हैं। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चूँकि चार एलिमेंट है, ठीक है, तो तीन ही पार्टीशन बनेगा। देखिएगा तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे मेरा है एक है आपका ज़ीरो है, यहाँ पे मेरा एक है वन, ठीक है, बीच में है आपका वन बाई थ्री और यहाँ पे है मेरा टू बाई थ्री। तो एक मेरा जो पार्टीशन बनेगा वो ये बनेगा, ये, ठीक है, इसको मैं ले लूँगा क्या डेल्टा वन, इसके बीच का गैप को। एक जो मेरा पार्टीशन बनेगा वो ये बनेगा, इसको मैं ले लूँगा क्या डेल्टा टू, और एक जो पार्टीशन बनेगा वो आपका बनेगा ये वाला डेल्टा थ्री, ठीक है, थ्री। तो यहाँ पे एक से लेके तीन तक ही होगा M I delta I, right. अब देखिए जैसे डेल्टा वन क्या होगा, तो डेल्टा वन इसके बीच का पॉजिटिव गैप तो ये निकल जाएगा। अच्छा, अब एम वन क्या है, तो देखिएगा तो एम वन असल में इन्फिमम था, तो आप बोल सकते हो क्या कि लोअर एफ एक्स है ना, यानी एफ एक्स का जो छोटा वैल्यू होगा जीरो और वन बाई थ्री में, राइट। तो जैसे देखिए कोई भी कर्व है, मान लीजिए कोई भी आपका कर्व है, ठीक है, ये से, और ये हो गया आपका ज़ीरो और ये मेरा हो गया मान लेता हूँ वन बाई थ्री, ठीक है। चूँकि एफ एक्स इक्वल टू यहाँ पे एक्स दे रखा है, तो वन बाई थ्री पे जो वैल्यू आएगा ये क्या आ जाएगा, ये वन बाई थ्री आ जाएगा, जीरो पे जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों एज में लोअर कौन होगा, तो लोअर छोटा वाला होगा, तो ये जीरो वाला होगा। सिंपली जिस भी इंटरवल में आप काम कर रहे हैं उस इंटरवल में आप एम वन क्या होगा, लोअर वैल्यू होगा, और यही अगर कैपिटल एम वन निकालेंगे तो उसमें क्या होगा, अपर वैल्यू होगा। ये आपको बस ध्यान देना है, ठीक है ना। तो जीरो वन बाई थ्री इस इंटरवल में लोअर वैल्यू क्या हो जाएगा, तो जीरो होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि एफ जीरो जीरो आएगा और F one by three, F one, one by three आएगा, तो ये। फिर डेल्टा टू, डेल्टा टू क्या है, डेल्टा टू इसके बीच का गैप है, यानी एक बटा का तीन और दो बटा का तीन में आप आपस में माइनस करेंगे, ठीक है ना। तो इसमें आपका टू बाई थ्री से वन बाई थ्री मिलेंगे तो ये इंटरवल का लेंथ आ गया। इन दोनों में लोअर वैल्यू क्या आएगा, तो चूँकि f x, f x equal to x है सिंपली, तो कुछ करना है नहीं, डायरेक्ट आप जो छोटा उसको पिक कर लीजिए, वन बाई थ्री होगा, इस लेंथ में आपका टू बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब लोअर सम निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो फार्मूला लगा करके ऐड कर लेंगे, तो आपका जो फार्मूला आएगा उसके हिसाब से देखिएगा क्या आ जाएगा। तो लोअर सम यही होता है, M one delta one, M two delta two, M three delta three, ठीक है। तो सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए वैल्यूज़ को, यहाँ पे वन बाई थ्री आ जाता है।
अपर सम अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो इधर देखिए आपका अपर सम किया हुआ है, तो अपर सम में क्या है, डेल्टा जो लेंथ आपने निकाला है इंटरवल का वो तो वही रहेगा, ठीक है, और सब सेम ही आ रहा है चूँकि यहाँ पे इक्वल पार्टीशन किया हुआ है तो इंटरवल का लेंथ सेम आएगा। अच्छा, यहाँ पे एम वन जब निकालेंगे तो अपर एफ एक्स निकालेंगे तो वो one by three, M two निकालेंगे अपर एफ एक्स इसी इंटरवल में तो जो बड़ा है सो वाला होगा, एम थ्री निकालेंगे तो जो बड़ा है सो वाला होगा, ठीक है। इस तरीके से आपने निकाल लिया। तो अपर सम का वैल्यू क्या होता है, अपर एज से लेके चलते हैं तो इसको निकालेंगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आपका आ जाता है यहाँ पे फोर बाई नाइन, ठीक है। अब अगर देखेंगे तो फोर बाई नाइन डेफिनेटली क्या है, टू बाई ये जो वन बाई थ्री है इससे आपका ग्रेटर है, ठीक है, फोर बाई नाइन। तो हमेशा लोअर सम से अपर सम बड़ा रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये हम लोग यहाँ पे देख लिए, ठीक है। अब आगे कुछ देखते हैं इंपॉर्टेंट टर्म। देखिए norm of partition, norm of partition क्या होता है, जैसे पी आपका कोई पार्टीशन है ना इस इंटरवल का, तो उसमें जो नॉर्म ऑफ पी है वो क्या होगा, उसको ऐसे डिनोट करेंगे और इसका मतलब होगा मैक्सिमम ऑफ डेल्टा आई, यानी जितना भी आप इंटरवल निकाल रहे हो, उसका लेंथ निकाल रहे हो, उन सारे इंटरवल में जो सबसे बड़ा इंटरवल होगा, सबसे बड़ा इंटरवल है ना, जो आपका जो आपका ग्रेटेस्ट इंटरवल होगा उसका लेंथ को, ग्रेटेस्ट इंटरवल लेंथ, राइट, इसके लेंथ को हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे नॉर्म। जैसे यहाँ पे एग्जांपल देखिए, मान लीजिए पी मेरे पास में वन थ्री का पार्टीशन किया हुआ है, वन है बीच में one point five, two point five और थ्री। तो अगर आप निकालेंगे तो देखिए इनके बीच में गैप कितना है, तो जीरो पॉइंट फाइव है। इस दोनों के बीच में गैप कितना है, तो वन का गैप है। इन दोनों के बीच में गैप कितना है, तो जीरो पॉइंट फाइव का। तो सबसे बड़ा गैप वन है, तो नॉर्म आपका यहाँ पे सिंपली इन तीनों गैप में सबसे बड़ा गैप वन को बोलेंगे नॉर्म, ठीक है ना। तो बहुत ईजी हो जाता है इस तरह से। अच्छा, अब देखिए रिफाइनमेंट। तो रिफाइनमेंट में एक चीज़ ध्यान देना है जो इंपॉर्टेंट है वो ये कि जब भी आप रिफाइनमेंट करेंगे ना, तो रिफाइनमेंट पी स्टार को तब बोलेंगे जब क्या होगा, जब पी उसका सबसेट होगा। ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। पी क्या होगा, सबसेट होगा। जैसे एग्जांपल देखिए, देखिए यहाँ पे मेरा पार्टीशन है एक, है ना, वन है, वन पॉइंट फाइव है, टू है, टू पॉइंट फाइव है, थ्री है। अब मैं इसका रिफाइनमेंट करना चाहता हूँ फॉर द इंटरवल वन थ्री, यानी मैं पार्टीशन बढ़ाना चाहता हूँ। तो मैंने देखिए पार्टीशन नीचे बढ़ा दिया है, ठीक है। अच्छा, क्या ये रिफाइनमेंट कहलाएगा? ये रिफाइनमेंट कहलाएगा। क्यों कहलाएगा? इसलिए कि यहाँ पे आप देखेंगे कि पी, पी का, पी स्टार का सबसेट है, मतलब पी के पास में जो भी एंट्री है, ठीक है, जो भी एंट्री है वो पी स्टार में भी लिया गया है, आप देख पा रहे हो ना, ठीक है। तो उसके अलावा भी रिफाइनमेंट किया गया है, बीच में और इंटरवल डाला गया है, तो अच्छी बात है, रिफाइनमेंट कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, लेकिन जो पी में था वो पी स्टार में भी आना चाहिए। जबकि दूसरा एग्जाम्पल आप देखिएगा तो इसमें जो है ना, ये मैंने एक नया रिफाइनमेंट लिया है, बट ये रिफाइनमेंट नहीं है पी का। क्यों नहीं है रिफाइनमेंट? इसलिए कि ठीक है, आपने वन और थ्री को बांट तो दिया इंटरवल में, ठीक है, अपने हिसाब से छोटे छोटे इंटरवल में आपने बांटा है, लेकिन जो पी स्टार का एलिमेंट था वन पॉइंट फाइव वो तो इसमें नज़र ही नहीं आ रहा है, ठीक है। तो वन पॉइंट फाइव पी में था बट स्टार में नज़र नहीं आ रहा है, so we can't say P as a subset of P star and hence this is not the refinement of the interval P.
Of the partition P, ठीक है। तो पार्टीशन करने के लिए ज़रूरी है कि आप जब उस पार्टीशन का आगे पार्टीशन करो तो जो पार्टीशन पहले किया जा चुका है उसको आप लेंगे ना, उसी में आप आगे ऐड करेंगे, यानी कि उसको हटा के आप नया पार्टीशन कर देंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे डेफिनेशन यहाँ पे आ जाएगा जो आपको याद रखना पड़ता है, Riemann lower and upper integral in A B, ठीक है। देखिए तो रीमान जो लोअर इंटीग्रल होता है interval, closed interval A B में, इसको डिनोट करेंगे हम लोग A B F x D x, ठीक है। और ए के नीचे लगा दीजिएगा बार ऐसे, तो ये लोअर माने लोअर जो आपका लिमिट है उसमें लगाइएगा, ठीक है ना। लोअर लिमिट को आप ऐसे दिखा दीजिएगा, लोअर लिमिट को, ठीक है। और जब अपर लिमिट की बात करेंगे तो इसमें जो अपर वाला लिमिट होगा उसमें अपर लिमिट में आप बार दिखा दीजिएगा, तो इससे आपका पहचान हो जाएगा कि ये आर लोअर इंटीग्रल है, ये आपका आर अपर इंटीग्रल है, करेक्ट है जी, ठीक है, समझ में आ रही है बात। अच्छा अब देखिए तो जो लोअर इंटीग्रल होगा वो क्या होगा, वो आपका होगा simply supremum of supremum of lower sum, ठीक है, supremum of lower sum, supremum of lower sum, ठीक है। मतलब देखिए लोअर सम तो आप निकाले थे, अब लोअर सम में आप जैसे जैसे रिफाइनमेंट करेंगे उसका मान बढ़ता जाएगा। मैंने आपको बताया था लोअर सम क्या होगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपको लॉस हो रहा था तो आप उसमें डालते जाएंगे, ठीक है ना, रिफाइनमेंट करके, तो लोअर सम बढ़ता जाएगा। तो बढ़ने बढ़ने के बाद जो सुप्रीमम होगा, जो सबसे बड़ा सम होगा, उसको हम हम लोग क्या बोलेंगे कि वो मेरा लोअर इंटीग्रल है, ठीक है, एकदम लॉजिक से याद रखिएगा। हाँ, जबकि जब आप अपर का बात करते हैं, जब आप अपर सम लेते हैं ना, तो अपर सम लेते हैं तो आपको बेसी वैल्यू मिल जाता है, ठीक है। तो बेसी वैल्यू मिलता है तो उसको हमको कम करना पड़ता है, तो हम उसको घटाते जाएंगे, घटाते जाएंगे तो यानी हम उसको सबसे कम निकालेंगे इन्फीमम वाला, सबसे छोटा वैल्यू, जो इन्फीमम वैल्यू निकलेगा उसका वो एक एक्यूरेटली होगा इक्वल, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे अपर इंटीग्रल, राइट, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट को मिला लीजिए, जिससे देखिए हम लोग पढ़े थे क्लास ट्वेल्व में कि इंटीग्रेशन क्यों मजबूत टेक्निक है, इसलिए कि वो क्या करता है, वो किसी भी कर्व को कंटिन्यूसली जो है हर इंटरवल पे, अगर दो इंटरवल की बात करें ए और बी के बीच में, तो ए और बी के बीच इनफाइनाइट इंटरवल पे उसको क्या करता है, हर पॉइंट पे एरिया उसका कवर करता जाता है, यानी इनफाइनाइट पार्टीशन पे काम करता है। तो डेफिनेटली इंटीग्रेशन इक्वल हो जाएगा लोअर सम के अगर ये इनफाइनाइट रिफाइनमेंट कर दिया जाए। अपर सम भी आपका बराबर हो जाएगा जब इसमें इनफाइनाइट पार्टीशन कर दिया जाए। और जब बहुत ज़्यादा पार्टीशन करेंगे तो आप वहाँ पे सुप्रीमम वैल्यू निकालेंगे लोअर का, ठीक है, चूँकि उसको आप बढ़ा रहे हो, और अपर का आप निकालोगे इन्फीमम वैल्यू, चूँकि उसको आप घटा रहे हो, ठीक है। तो क्लियरली एक चीज़ याद रखना है कि लोअर सम से बड़ा होगा लोअर इंटीग्रल, चूँकि इंटीग्रल में, में, में आपका मैक्सिमम रिफाइनमेंट होगा, इनफाइनाइट रिफाइनमेंट होगा, ठीक है। और लोअर सम है तो लोअर सम को आपको बड़ा करना होता है, तो आप लोअर सम के बाद जो लोअर इंटीग्रल आएगा तो वो बड़े रिफाइनमेंट से आएगा, यानी कि इसका वैल्यू उससे बड़ा मिलेगा।
इसके कंपेयर में जो अपर इंटीग्रल होगा वो आपको बड़ा मिलेगा, ठीक है, डेफिनेटली। और जो अपर सम है वो सबसे बड़ा मिलेगा, क्योंकि ये तो अपर सम होता है कि आपने बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ले लिया था ना, तो इधर से आप घटाते हो और इधर से आप बढ़ाते हो, ये ध्यान देना, ठीक है। ये सीक्वेंस बहुत काम करेगा, देखिएगा तो। फिर से देखिए हम लोग अगेन वहीं पे चले जाएं तो देखिए बगैर पार्टीशन के, विदाउट पार्टीशन, विदाउट पार्टीशन जो वैल्यू आया था वो क्या आया था, वो आया था आपका ये वाला, ठीक है ना। फिर आपने पार्टीशन किया विथ लोअर सम, ठीक है, पार्टीशन किया और आपने लोअर सम से लिया तो वैल्यू आपका क्या होगा, डेफिनेटली जो है बड़ा होगा, क्योंकि शुरू में आप अगर ऐसे ही कर लेंगे तो आपको बहुत घाटा होगा, कुछ आप पार्टीशन करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। और बहुत ज़्यादा पार्टीशन कर देते हैं आप, ठीक है, तो आपको लोअर इंटीग्रल मिलता है जो क्या होगा, जो आपको अगेन उससे बड़ा होगा, ठीक है। तो यार ध्यान दीजिएगा कि लोअर तरफ से चलेंगे ना तो हमको क्या होगा, मेरा बढ़ता चला जाएगा, क्या होता चला, चला जाएगा, मेरा बढ़ता चला जाएगा, इंक्रीज करता जाएगा, ठीक है। चूँकि लोअर में शुरू में ही क्या होता है, हम लोग बहुत कम लेते हैं और बहुत कुछ छोड़ देते हैं, तो हमको उसमें जोड़ने का जरूरत पड़ता है। तो जैसे जैसे पार्टीशन करेंगे और हम लोग पहुंचेंगे लोअर इंटीग्रल तक, तो हमारा वैल्यू क्या होता जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। जबकि इधर आप देखिएगा तो इधर आपका देखिए, इधर आपका घट रहा है, ये ये आपका क्या हो रहा है, ये आपका डिक्रीज कर रहा है, इधर इधर देखिएगा तो ये इसको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। कैसे, तो हम ये देख रहे हैं कि सबसे पहले अगर ये देखें अपर वाला सम को, ठीक है, विदाउट पार्टीशन, विदाउट पार्टीशन, तो आपको जो वैल्यू मिलता है वो वैल्यू आपको ये मिलता है, ठीक है। अब जैसे ही आप उसमें कुछ पार्टीशन करते हो, क्या होता है आपका वैल्यू, आपका वैल्यू जो है एक्यूरेट होने लगता है और आप घटने लगते हो, क्योंकि आपने बहुत शुरू में ही एक्स्ट्रा ऐड कर लिया था तो आप घटने लगे, ठीक है। और जैसे ही आप अपर सम निकालते हो, अपर इंटीग्रल निकालते हो, तो वो एक्यूरेटली आ जाता है लगभग एक्चुअल के, तो वो सबसे घटा हुआ वैल्यू है कह सकते हैं, ठीक है। तो इधर से देखिए ये घट रहा है और इधर से ये बढ़ रहा है, तो ये आपको अच्छे से याद रखना है कि इधर से ये बढ़ेगा और इधर से ये घटेगा, और पूरे जो सीक्वेंस होगा वो इस तरह का होगा। क्लियर है, ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। लोअर सम से अपर सम हमेशा बड़ा होगा, विदाउट पार्टीशन लोअर एरिया से अपर एरिया हमेशा बड़ा होगा, और यहीं पे जब रिफाइनमेंट करेंगे तो जो लोअर और अपर इंटीग्रल है वो आपस में क्लोज आ जाएंगे, लेकिन डेफिनेटली अपर वाला लोअर से बड़ा होगा। अब अगर ये दोनों बराबर हो जाए, अगर ये दोनों लोअर इंटीग्रल और अपर इंटीग्रल क्या हो जाए, बराबर हो जाए, तब तो धमाका हो जाएगा। क्यों? तब तो ये हो जाएगा कि भाई हमने जो रिफाइनमेंट इधर से किया था, जो मेरे को छूट रहा था उसको मैंने जो धीरे धीरे जोड़ा है वो बराबर हो जाएगा किसके, ऊपर से जो मैंने ज़्यादा ले लिया था उसको धीरे धीरे कम करने वाला। तो ये हो जाएगा, कन्फर्म हो जाएगा कि आपने बिल्कुल सही एरिया निकाला है, क्योंकि आप दो तरफ से करके देख लिए ना, आपने जो कम लिया था उसको बढ़ा करके आपने बराबर किया, एक तरफ से आपने बेसी ले लिया था उसको आपने घटा के बराबर किया, और दोनों तरफ से बराबर आ गया, तो यानी कि ये बिल्कुल एक्यूरेट वैल्यू है। तो ये सिंपली कहलाएगा आर इंटीग्रेबल।
यानी रीमान इंटीग्रेबल कब कहलाएगा, जब फंक्शन को रीमान इंटीग्रेबल बोलेंगे इंटरवल ए बी में, जब उसका लोअर इंटीग्रल और अपर इंटीग्रल क्या आ जाएगा, बराबर आ जाएगा, ठीक है। यही मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये बराबर आ गया, इसका मतलब आप इंटीग्रेशन जो एक्चुअल इंटीग्रेशन होना था कर्व का वो आपने कर दिया है, अब आपको कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। जो आपकी ज़मीन थी वही उसी का रेट आपको मिलेगा, ठीक है, कोई लफड़ा इसमें अब नहीं है, ना आप घाटे में ना कस्टमर घाटे में, दोनों खुश, ठीक है। अब देखिए डारबॉक्स थ्योरम आता है, यहाँ पे कुछ कुछ एडिशनल चीज़ें हैं उसको भी हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं। तो कॉन्सेप्ट आपका धीरे धीरे क्लियर हो रहा है, एमसीक्यूज करेंगे और भी मज़ा आएगा, ठीक है। लेकिन इसका कॉन्सेप्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चन इसके डायरेक्ट कॉन्सेप्ट से आते हैं, तो मज़ा कीजिए, ठीक है। तो देखिए डारबॉक्स थ्योरम यही बोलता है ना कि जो लोअर सम होगा वो हमेशा ग्रेटर होगा, ठीक है, इससे। देखिए तो डेफिनेटली बहुत अच्छी सी बात है, क्योंकि हम लोग ये देख रहे हैं ना कि जो लोअर सम होता है वो क्या होता है, वो ये आपका लोअर सम है, ये आपका क्या है, ये इधर आपका है, आपका लोअर इंटीग्रल है, ठीक है, लोअर इंटीग्रल। तो हम लोग ये अब ऊपर में देखें कि क्या होता है कि जो एल एफ पी होता है लोअर सम, वो जनरली क्या होता है, स्मॉलर देन इक्वल टू होता है लोअर सम, ये हम लोग देखें, ठीक है। तो यहाँ पे डी एक्स भी लगा दीजिएगा, डी एक्स यहाँ पे भी, यहाँ पे भी डी एक्स, ठीक है ना। अब देखिए तो डेफिनेटली जो हम लोग पढ़ चुके हैं सुप्रीमम और इन्फीमम का फार्मूला, तो वहाँ से हम लोग ये जानते हैं कि जहाँ आप इसमें कोई पॉजिटिव क्वांटिटी माइनस करोगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, क्योंकि ये इसका सुप्रीमम वैल्यू है, ये इसका क्या है, ये इसका सुप्रीमम वैल्यू है, तो जहाँ माइनस करेंगे तो क्या होगा, ये बाय डेफिनेशन ये फिर बड़ा हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से अपर सम में, अपर सम में क्या हम लोग पढ़े थे कि अपर, जो अपर सम होता है एफ पी, ठीक है, वो बड़ा होता है किससे, अपर इंटीग्रल से, ये बड़ा बराबर होता है। एक्चुअली ये क्या होता है, ये इसका, ये अब इसका ये सुप्रीमम होता है, तो जहाँ हम इसमें कुछ ऐड करते हैं तो अब ये क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा इससे। ये आप लोग जो है रियल एनालिसिस में सेमेस्टर वन में भी पढ़ चुके हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं, Riemann sum of Dirichlet function, इसको देख लीजिए क्या होता है। जैसे मान लीजिए कोई आपको ड्रिचलेट फंक्शन दे रखा है, इंटरवल ए बी से आर में डिफाइन किया हुआ है, ठीक है। रेशनल, अगर क्यू आपका, क्यू का मतलब क्या होता है रेशनल, और क्यू डैश का मतलब क्या होता है इरेशनल। तो ये कह रहा है कि अगर आप रेशनल लोगे तो के वन वैल्यू आएगा, इरेशनल लोगे तो के टू वैल्यू आएगा। तो इस केस में लोअर और अपर सम कैसे निकालेंगे, देखिए लोअर सम का वैल्यू होगा सिंपली दोनों में जो छोटा होगा ना उसको ले लीजिएगा, और जो इंटरवल का जो लेंथ है तो बी माइनस ए आएगा सिंपली, उसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। अपर निकालने के लिए दोनों में जो बड़ा होगा उसको ले लीजिएगा और इंटरवल का लेंथ से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है।
जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल भी दे रखा है आपको, क्या एग्जांपल देखिए, एफ एक्स आपको दे रखा है वन बाई फोर और थ्री बाई फाइव, रेशनल पे वन बाई फोर है, इरेशनल पे थ्री बाई फाइव है। तो सिंपली इंटरवल आपका जीरो से टू है तो लेंथ क्या आ जाएगा इसका, तो इसका लेंथ यहाँ पे आ जाएगा टू माइनस जीरो, यानी आपको टू आएगा, ठीक है, लेंथ ऑफ इंटरवल। तो जब लोअर निकालेंगे तो छोटा वाला वैल्यू लेंगे, ये छोटा है तो लोअर निकालेंगे तो छोटा वाला वैल्यू इंटू इंटरवल लेंथ, तो वन बाई टू आ गया। जब अपर वाला लेंगे तो बड़ा वाला लेंगे, मैक्सिमम वाला, तो upper value into interval length, तो आपको ये सिक्स बाई फाइव। तो दोनों इक्वल नहीं है यहाँ पे, ठीक है, तो इक्वल नहीं है तो कोई बात नहीं है, ये आपका आर इंटीग्रेबल नहीं होगा। अब देखिए डायरेक्ट इंटीग्रेशन रूल, अगर आप डायरेक्ट इंटीग्रेशन करते हो ना, कोई फंक्शन आपको इस तरीके से दे रखा है, डायरेक्ट इंटीग्रेशन करना है, तो लोअर वैल्यू से आपको आर लोअर इंटीग्रल मिलेगा और अपर वैल्यू से आपको आर अपर इंटीग्रल मिलेगा सिंपली। क्योंकि डायरेक्ट इंटीग्रेशन है तब तो उसको तो रीमान ऐसे ही फॉलो करेंगे, ठीक है। अब देखिए जैसे यहाँ पे फंक्शन आपको दे रखा है रेशनल में साइन एक्स और इरेशनल में आपको कॉस एक्स, इंटरवल है जीरो से पाई बाई फोर, ठीक है। अगर हम यहाँ पे इंटीग्रेशन कर दें सिंपली जीरो से pi by four sine x d x का, तो इसका इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स होगा, ठीक है, लिमिट डालने से one minus one by root two आ जाएगा। कॉस एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे तो साइन एक्स होता है जीरो से पाई बाई फोर में ही आ जाएगा। बड़ा कौन है, तो देखिए ये आपका बड़ा है, जो बड़ा है उसको आप अपर इंटीग्रल लेंगे, जो छोटा है, ठीक है, उसको आप क्या लेंगे, उसको आप लोअर इंटीग्रल लेंगे, ठीक है। अब दोनों चूंकि इक्वल नहीं है, बोथ आर नॉट सेम, तो ये आपका आर इंटीग्रेबल नहीं है, यहाँ से ये भी पता चल गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप पता भी कर पाओगे बहुत आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब जैसे देखिए यहाँ पे एक मैं और क्वेश्चन आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। क्या है क्वेश्चन, बोलता है find lower sum and upper sum, ठीक है, for the function cos x in this interval. तो ये तो पहले भी मैंने आपको बताया है, इसको आप रोक करके खुद से बना लीजिए, बन जाएगा डेफिनेटली, ठीक है। कुछ करना नहीं है, पहले हम लोग क्या करेंगे, इंटरवल लेंथ निकाल लेते हैं। यहाँ पे तीन इंटरवल बनेगा, एक ये बन जाएगा, एक आपका ये बन जाएगा और एक आपका ये बन जाएगा, ठीक है। तो इन तीनों का देख लेते हैं इंटरवल लेंथ क्या आता है। तो इसमें पाई बाई सिक्स आ जाएगा, पॉजिटिव लेंथ लेना होता है। इन दोनों को घटाएंगे तो पाई बाई सिक्स आ जाएगा, यहाँ पे भी इसको भी घटाएंगे तो पाई बाई सिक्स, तो इक्वल इंटरवल में बांटा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब चलिए जो है एम वन जो छोटा वैल्यू है फंक्शन का, यानी कॉस एक्स का इंटरवल में, वो निकाल लेते हैं। तो पहले वाले इंटरवल में यानी इसमें पाई बाई सिक्स और जीरो में मिनिमम वैल्यू क्या आएगा कॉस एक्स का, तो देखिए यहाँ ध्यान दीजिएगा, तो कॉस जीरो आपको वन होता है और cos pi by six root three by two होता है, ठीक है। तो मिनिमम लेना है तो छोटा वैल्यू कौन होगा, तो छोटा होगा हमारा यहाँ पे root three by two. Clear है जी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। देखिए मैं आपको समझा दे रहा हूँ ना, कॉस जीरो आप निकालोगे, जैसे आप इसमें बात करोगे जीरो से पाई बाई सिक्स में ना, कॉस जीरो वन होगा और कॉस पाई बाई सिक्स क्या होगा, रूट थ्री बाई टू, ठीक है। रूट थ्री बाई टू तो डेफिनेटली छोटा है, ठीक है, और वन आपका बड़ा है, तो ये हो गया मेरा।
एम टू निकालेंगे तो इन दोनों में कॉस सिक्सटी डिग्री, तो कॉस पाई बाई थ्री यानी कॉस सिक्सटी डिग्री आपका वन बाई टू होता है, और कॉस पाई बाई सिक्स मेरा क्या होता है रूट थ्री बाई टू। तो इन दोनों में छोटा कौन है, तो इन दोनों में छोटा ये है, ठीक है, तो इसको ले लिया। फिर एम थ्री निकालेंगे तो एम थ्री इस इंटरवल में निकालेंगे तो फिर से देखिए cos pi by three, cos sixty degree आपका आ जाएगा वन बाई टू, और कॉस पाई बाई टू ये आपका आ जाएगा जीरो, छोटा वाला जीरो ले लेंगे, ठीक है। अब ये सिंपली कुछ करना नहीं होता है लोअर सम में, एम आई डेल्टा आई निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा आपका ये, ठीक है। अपर निकालोगे तो अपर में आपको अपर एज से चलना पड़ता है, तो अपर एज में आपको मैक्सिमम वैल्यू लेना पड़ता है उस इंटरवल का, तो यहाँ पे वन होगा, ठीक है। पहले वाले में ये आ जाएगा, दूसरे वाले में आपका ये आ जाएगा, तीसरे वाले में आपका ये आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से डायरेक्ट आप निकाल लेंगे आसानी से जो बड़ा वैल्यू था कॉस एक्स का। तो अपर अपर सम में आपको बड़ा वैल्यू निकालना होता है इंटरवल का, और लोअर सम में आपको इंटरवल का छोटा वैल्यू निकालना पड़ता है। ये कॉमन सेंस से याद रहेगा आप, ठीक है। सम ये हो जाएगा अपर सम, इसका फार्मूला ये डाल देंगे तो दोनों देखिएगा इक्वल नहीं आ रहा है, यहाँ पे भी लोअर सम जो है आपका वो नॉट इक्वल है अपर सम, बल्कि अपर सम आपको क्या दिखता होगा, बड़ा दिखता होगा, और डेफिनेटली ये बड़ा होता है, मैंने आपको ये पहले भी बताया था, ठीक है ना। चलिए, तो कॉन्सेप्ट के बाद एमसीक्यूज करेंगे, उसमें ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस आएगा। इसको आपको अच्छे से नोट करना है और समझना भी है, ठीक है। अब देखिए application of R integration, right, यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, हम लोग एमसीक्यूज में ज़्यादा अच्छे से करेंगे। तो क्या क्या एप्लीकेशन होता है, पहला होता है इवैल्यूएशन ऑफ लिमिट, ठीक है। आप लिमिट जो इनडिटर्मिनेट फॉर्म है ना, जैसे मैंने पहले अभी आपको एक बार हिंट दिया था कि कुछ इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, इनडिटर्मिनेट, राइट, इस इनडिटर्मिनेट फॉर्म को आप क्या कर पाएंगे, आप डिटर्मिनेट कर पाएंगे, राइट। कैसे, यूजिंग आर इंटीग्रेशन. तो आर इंटीग्रेशन का यूज़ करके, Riemann_integration का यूज़ करके भी ये कर सकते हैं। ये हम लोग एमसीक्यूज में करेंगे। यहाँ पे जैसे देखिए आपका एफ मान लीजिए इंटीग्रेबल है जीरो वन में, राइट, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इस तरह का जो भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म होगा उसको आप इस तरीके से इंटीग्रेशन में कन्वर्ट करके बना लेंगे। कुछ करना नहीं होगा, आर बाई एन को एक्स पुट करना होगा और वन बाई एन को डी एक्स लेना होगा, और फिर जो लोअर और अपर लिमिट है वो हम लोग फाइंड कर लेंगे, ठीक है, एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे, राइट, क्योंकि आपका एन टेंड्स टू क्या है यहाँ पे इन्फिनिटी है। जैसे मैं आपको एक यहाँ पे एग्जांपल दिखाता हूँ, क्वेश्चन करेंगे हम लोग एमसीक्यूज में, ठीक है। अभी तो मतलब यह पीडीएफ है तो यहीं से मैं समझा देता हूँ, ठीक है। जैसे देखिए आप यहाँ पे लिमिट आपको दे रखा है, इसको आपको इवालुएट करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए बना हुआ है, समझा दे रहा हूँ मैं, आप खुद से ही बना सकते हो, एमसीक्यूज करेंगे तो हम लोग खुद से बनाएंगे भी, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे आप करना क्या है ना, इस पूरे वैल्यू का आप एल ले लीजिए, और लॉग अप्लाई कर दीजिए। लॉग अप्लाई करेंगे तो पावर आगे आ जाएगा और सारा आपका सम में ब्रेक कर जाएगा, ठीक है। पहले आपको सिग्मा में तोड़ना है सम में, तो सम में अब आ चुका है फॉर्म, ये आ गया आपका सिग्मा का फॉर्म। अब इसको इंटीग्रेशन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, आर बाई एन को आप एक्स ले लो, ठीक है, और वन बाई एन को आप लिख दो डी एक्स। तो देखिए लिख दिया मैंने, तो वन बाई एन हट के डी एक्स बन गया, आर बाई एन हट करके एक्स बन गया। अब लिमिट निकालना है, तो लिमिट निकालना है तो एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी है और आर लेना है आपको वन से फोर एन, आर आपको वन से लेना है फोर एन, ठीक है। अगर मैं आर को वन लेता हूँ, पहले लोअर वाला वैल्यू वैल्यू लूँगा, अगर मैं आर को वन लेता हूँ तो मेरे को लोअर लिमिट मिल जाएगा, आर के जगह पे वन डाल दीजिए तो वन बटा का एन और एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे ये जीरो हो जाएगा, तो लोअर लिमिट हमको जीरो मिल गया, ठीक है। जब हम अपर लिमिट निकालेंगे तो हम आर का वैल्यू अपर वाला फोर एन लेंगे, तो आर बाई एन में डालेंगे तो आ जाएगा limit n tending to infinity four n by n, so it is simply four. तो अपर लिमिट आपका फोर आ गया, ठीक है, लोअर अपर दोनों आ गया, इंटीग्रेशन तैयार है। इंटीग्रेशन तैयार है, यहाँ पे आपके लिए इजी रहता है कि वन लगा दीजिए और आप इंटीग्रेशन कर दीजिए बाई पार्ट्स, आपने क्लास ट्वेल्व में बहुत अच्छे से पढ़ा है इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स, ठीक है। इसमें आप चाहें तो बोल सकते हैं कि वन मेरा अलजेब्रा है, ये मेरा लॉगारिथम है, तो जो आपने आईलेट का रूल पढ़ रखा है, ठीक है, उसके हिसाब से क्या हो जाएगा, उसके हिसाब से आपका लॉगारिथम पहले आएगा, ये यू बन जाएगा, और अलजेब्रा आपका बाद में आएगा, ये भी बन जाएगा, ठीक है। तो लॉग यू को छोड़ दिया, वन का इंटीग्रेशन करेंगे dx में x आ जाएगा, ठीक है, माइनस, फिर उसके बाद आप क्या करते हो, उसके बाद आप इसका डिफ्रेंशिएशन करते हो u का, ठीक है। U मेरा कौन है, u है मेरा लॉग, ठीक है, u मेरा कौन है, लॉग है, और v मेरा कौन है, वन है। तो इसका इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, one by one plus x, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्स, ये पार्ट्स बस मैंने किया है, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, समझा दे रहा हूँ मैं, ठीक है। अच्छा, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर फोर तक, ठीक है। अब आइए, अब इसको थोड़ा और अच्छे से करें तो इसको मैं क्या कर सकता हूँ, इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ, देखिए वन प्लस एक्स और माइनस वन ऐसे लिख देता हूँ, मैं लिख सकता हूँ, वन वन कट जाएगा, एक्स ही बचेगा आपका। तो यहाँ से वन प्लस एक्स से वन प्लस एक्स को डिवाइड कर दीजिएगा तो सिर्फ डी एक्स का इंटीग्रेशन माइनस एक्स आ जाएगा, और माइनस और माइनस प्लस आपका फिर लॉग वन प्लस एक्स आ जाएगा। लिमिट डाल दीजिए, ठीक है, लिमिट डाल देने से आपका देखिए यहाँ पे आ जाता है four log five minus four plus log five, upper limit डाला मैंने, ठीक है, फिर माइनस लोअर लिमिट डालूंगा तो सारा ही जीरो आ जाएगा, लॉग वन भी जीरो होता है, तो आपका सारा जीरो आ जा रहा है। तो वैल्यू आपका ये आ गया five log five minus four, ठीक है। इसको आप चाहो तो, अच्छा ये लॉग एल का वैल्यू आया है, इसको आप चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर इसको चाहे तो आप लॉग में से डिवाइड करके लिख दीजिए, तो आपका देखिए ये आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको जो है आसानी से indeterminate form using Riemann integration बन जाएगा। एमसीक्यूज करेंगे हम लोग तो वहाँ पे हम लोग और भी इस तरह का इंपॉर्टेंट जो कि क्वेश्चन है तो जरूर देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, आ, कुछ देखिए इंटीग्रेबिलिटी, इंटीग्रेबिलिटी का भी आपको रिजल्ट यहाँ से मिल जाता है, तो उसको भी हम लोग यहाँ पर नोट डाउन कर लेते हैं, ठीक है। क्या है, condition of integrability of a given function. Number one, a continuous और monotonic function on closed interval is R integrable और simply said integrable on that interval, ठीक है। देखिए कंटिन्यूअस है, मोनोटोनिक फंक्शन है, और ये प्रॉपर्टी किसकी है, प्रॉपर्टी है क्लोज्ड इंटरवल का, क्योंकि क्लोज्ड इंटरवल आपको बहुत सारी फैसिलिटी देता है, ठीक है। तो जो फैसिलिटी आपको दे रहा है ना, वो आपको दे रहा है कौन, वो आपको दे रहा है क्लोज्ड इंटरवल। तो अगर क्लोज्ड इंटरवल में कोई फंक्शन कंटिन्यूअस मोनोटोनिक है तो वो आर इंटीग्रेबल होता है, ठीक है। और आर इंटीग्रेबल अगर है तो वो सिंपली इंटीग्रेबल भी है, क्योंकि देखिए आर इंटीग्रेबल नाम रखा गया है इसलिए कि ये लोअर और अपर सम के वैल्यू के कॉन्सेप्ट पे काम करता है, लेकिन फाइनली ये आपको इंटीग्रेशन तक पहुंचाता है, तो इसलिए ये इंटीग्रेबल भी है, ठीक है। अच्छा, शॉर्ट में ऐसे बोल सकते हो कि एफ अगर डिफरेंशिएबल है अगेन क्लोज्ड इंटरवल में, तो एफ क्या होगा, इंटीग्रेबल होगा, आर इंटीग्रेबल होगा ऑन दैट इंटरवल। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, मतलब आपको सिर्फ डिफरेंशियन, डिफरेंशिएशन पता था कि हाँ एफ जो है डिफरेंशिएबल है, लेकिन अगर वो क्लोज इंटरवल में है भाई तो वो इंटीग्रेबल, इंटीग्रेबल भी होगा, ठीक है ना। Converse need not be true, ये हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, अ, two number, let f be a bounded, on A B and set of discontinuity of f is finite. देखिएगा एफ जो है किसी इंटरवल में बाउंडेड फंक्शन है, ठीक है, और सेट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है वो फाइनाइट है। सेट ऑफ डिसकंटिन्यूटी क्या है, वो फाइनाइट है, तो एफ क्या होगा हमारा, एफ होगा हमारा आर इंटीग्रेबल, ठीक है। जैसे मैं आपको यहाँ पे एक एग्जांपल दिखाता हूँ, एग्जांपल देख लीजिए। जैसे देखिए, अ, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स, ठीक है, इसका अगर आप ग्राफ देखेंगे तो ग्राफ आपको याद होगा, ग्राफ कैसा होता है इसका, तो ये ऐसा, ये ऐसा, ये ऐसा, ये ग्राफ, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे ना तो ये क्या है, इसके पास में जो, जो डिसकंटिन्यूटी है, ठीक है, वो क्या है, अ, जो भी, अ, डिसकंटिन्यूटी है वो क्या है, इसके पास में, अ, हर इंटीजर पॉइंट पे ये क्या है आपका, अ, डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। और इंटीजर पॉइंट क्या होता है, इनफाइनाइट होता है। तो क्या बोल रहा है, सेट ऑफ जो डिसकंटिन्यूटी है अगर वो फाइनाइट है, ठीक है, तब वो आर इंटीग्रेबल होगा, अदरवाइज क्या होगा, वो आर इंटीग्रेबल नहीं होगा, यानी उसका इंटीग्रेशन आप नहीं कर सकते, ठीक है। इस केस में हम लोग इंटीग्रेशन इसका क्या है नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हम लोग क्या देख रहे हैं कि जो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स है हमारा, ठीक है, तो अभी कोई इंटरवल नहीं दे रखा। हाँ, अगर आपको कोई इंटरवल दे देता है तो आप उसमें काम, इसे एक इंटरवल ले लेते हैं जीरो से फोर, ठीक है। अगर इस इंटरवल को लेंगे तब तो इसमें ये बाउंडेड हो गया, ठीक है, क्योंकि इसका एक, अ, एक्स का जो है आपका जो भी वैल्यू होगा, अगर आप ये क्लोज इंटरवल लेते हो तो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स आपका या तो जीरो होगा या तो हमारा फोर होगा, ठीक है ना। तो ये बाउंडेड हो गया जीरो फोर में। अच्छा, जीरो फोर में जो अब डिसकंटिन्यूटी आएगा वो इंटीजर पे आएगा, तो डिसकंटिन्यू डिसकंटिन्यूअस कहाँ कहाँ पे होगा ये, तो डिसकंटिन्यूअस होगा जीरो पे, वन पे, टू पे, थ्री पे और फोर पे। जो भी इंटीजर पॉइंट है उस पर ये क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा, करेक्ट है, ठीक है। तो चूंकि ये क्या है, ये आपका फाइनाइट नंबर है, तो फाइनाइट नंबर है तो इसके लिए इसलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे कि ये इंटीग्रेबल है, इसको इंटीग्रेशन किया जा सकता है। और हम लोग इसको एमसीक्यू में देखेंगे, इंटीग्रेशन आप इसका कर सकते हो, इसको भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है तो हम लोग करेंगे, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सब्र रखिए, नेक्स्ट लेक्चर जरूर देखिएगा। फिर क्या बोलता है, अगर एफ के पास में इनफाइनाइट नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटी है, ठीक है, फाइनाइट में तो इंटीग्रेबल हो गया, लेकिन अगर इनफाइनाइट नंबर है तो यहाँ पे दो केस होगा, दो केस। अब डिपेंड करेगा ये लिमिट ऑफ डिसकंटिन्यूटी पे, ठीक है। अगर if set of discontinuity S has infinite limit, sorry has finite limit, अगर ये जो आपके पास में जो इनफाइनाइट नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटी है, अगर इसका लिमिट फाइनाइट आ जाता है, अगर इसका लिमिट क्या आ जाता है, फाइनाइट आ जाता है, तब भी ये क्या होगा, आर इंटीग्रेबल, यानी सिंपली इंटीग्रेबल होगा। लेकिन अगर जो सेट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है एस, इसके पास में इनफाइनाइट लिमिट आता है, मतलब ये जो इनफाइनाइट नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटी था इसका लिमिट भी क्या आ गया, इसका लिमिट भी अगर आपको इनफाइनाइट आ जाता है तो ऐसे ऐसे केस में ये आर इंटीग्रेबल नहीं होगा। तो याद रखिएगा, अगर इनफाइनाइट नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटी आता है, लिमिट फाइनाइट आता है तो आर इंटीग्रेबल होगा, और अगर इनफाइनाइट नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटी का लिमिट भी इनफाइनाइट आ जाता है तो वो आर इंटीग्रेबल नहीं होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इससे एग्जाम में क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है। तो देखिए पूरा कॉन्सेप्ट मैंने इसका बता दिया है। अब एमसीक्यूज आएगा तो एक बड़ा चैप्टर था, लेकिन समझना आसान है अगर आप इसको केयरफुली समझे होंगे और शुरू से आपने लास्ट तक देखा होगा तो बिल्कुल आपको समझ में आया है। डेफिनेटली आपको अच्छा लगा है, अच्छा लगा है लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत तरह का इसी तरह का फ्री कंटेंट मेरे यूट्यूब चैनल पे है, ठीक है, जो आपको एग्जाम में क्वालिफाई करा सकता है, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, इसको शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ में, कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़िए, ठीक है, कोई इशू नहीं आएगा। अभी अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो तो उसमें आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड सिलेबस से क्वेश्चन आता है, तो बिल्कुल कॉन्सेप्ट का भी बहुत सारा क्वेश्चन आ जाएगा, कोई इशू नहीं होने वाला है। नेट की तैयारी कर रहे हो तो ये कॉन्सेप्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गेट के लिए भी वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर आप रेगुलर कोर्स करना चाहते हो ना तो एप्लीकेशन पे मैं रेगुलर कोर्स अपलोड करके रखता हूँ, लाइव क्लासेस वगैरह होते रहते हैं, ठीक है, बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसका होता है, अच्छे रिकॉर्ड रिजल्ट हैं, अच्छा परफॉर्मेंस है, बच्चों को अच्छा कॉन्फिडेंस आता है। तो अगर आप एप्लीकेशन से पढ़ना चाहते हो, वन बाई वन सारे चैप्टर पढ़ना चाहते हो, सारे प्योर और सारे अप्लाइड मैथमेटिक्स पढ़ना चाहते हो, तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके जो भी आपका कोर्स है बहुत ही जो है वो जिनविन वहाँ पे रेट में दिया जाता है, ठीक है। इंस्टॉलमेंट फैसिलिटी भी होगा, चेकआउट करके उसको आप बाई कर लीजिए, ठीक है। Thank you very much.